कि अलो एवरीवन आप सभी लोगों का स्वागत है टीचिंग परिक्षा के आज के इस वीडियो में जिसमें फ्रेंड्स हम लोग एक बहुत ही धमाकेदार हमारा महा जागरंड करने वाले हैं संपूर्ण उसस्ति पूरी कि पूरी एशस्ति जो है हम लोग यहां पर में अगे और मैं ऑनगोगों बदा दू fight की इस горelle में आप लोगों ने अगर ये पूरा सेशं पूरा देख लेते तो आप लोगों का जो हैंसी आरटी है ना अपसे अंगर बूरी की पूरी नहीं मिल रहा है। इतने भी लोग यहां पर में जुड़े हुए है मैं आप लोगों को से रिक्वेस्ट करूँगा कि सभी के सभी लोग लाइक और शेयर कर दे यहां पर में सबसे पहले तो एक-एक बच्चा जितने लोग जुड़े हुए है एक-एक बच्चा यहां पर में लाइक और शेयर कर सारी समझ की सेशन को शेयर कर देंगा और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि हो लोग चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेंगे ठीक है चलिए तो जैसे यहाँ पर मैं मैं देख पा रहूं कि कि आप लोगों के 1000 से जादा लाइक हो चुके हैं लेकिन लोग बहुत धीरे जुड़ रहे तो एक बार दबा के जल्दी से सभी के सभी लोग शेयर कर दो यार तो मज़ा आ जाएंगी आप लोगों के चालो ज़र खाना खाली है नहीं आप लोगों की क्लास के बाद ही खाऊं इस question का answer कर दो मान जाएंगे आप लोगों को question में क्या बोला है एक अध्यापी का है ठीक है एक अध्यापी का है आप लोगों की और वो क्या कर रही है अध्यापी का क्या कर रही है अध्यापी का ठीक है तो यह अध्यापी का जो है friends यह प्रवास के विशय में पढ़ा रह है ठीक है उसके माइग्रेशन के बारे में पढ़ा रही है वो बताती है एक उधारन देती एक अक्षा के अंदर में कि सुनामी आई और यहां पर में गाव तबहा हो गया श्री देवी ती श्री देवी जो मच्वारों के समुदाय से थी वो चिन्नाई में स्थांतनित हो गई गाव में नहीं थिती चिन्नाई जैसे शेहर में मगे तो यह क्या है इंमिग्रेशन पूल यूशर माइग्रेशन ने या बूल के फेक्टर के ना तो ऑप स्वेक्टर माइग्रेशन तो कना Meaning माइग्रेशन बुलते हैं, उसको माइग्रेशन, माइग्रेशन, अब माइग्रेशन के भी दो प्रकार होते हैं, एक तो या तो आप अपने मर्जी से गए हो, ठीक है, अपने मर्जी से चलो यार, बढ़िया से अच्छी जगा पे जाके रहेंगे, वो पुल हो गया, ठीक है, ati bulati है में झाने का नहीं लेकिन वह पुल उन फिर थो उसके तरफ में थे उन्हें मैं थे तरफ में खीचा चला रहा हूँ खीचा खीचा extend महारी को मारने अथा बासने कर दुश्री आप प्रवास के प्रतिकर्ष कारण के बारे में पढ़ा रही है यहां पर में केवल 35% लोगों ने आंसर दिया आप समझ गया यहां पर में आपका पूश फेक्टर क्या होता है सारे के सारे 1500 लोग एक एक जगा मारेंगे तभी जाके 3000 का टार्केट कंप्लीट हो जाएंगा लाइक के शेयर करते रहेंगे तो मेरे को यहां मजा आएंगे आप लोगों को पढ़ाने में पूरा राज जब तक एनर्जी रहेंगी तब तक वैसी पढ़ातार होंगा तो कभू को जासके लिज पी जाने के लिए जबरदस्ति को भीक बिचारे को जाना नहीं उसको यही अच्याल अपने का बूतर निंगे साथ में फिर भी जबरदस्ति जा झा करहिरें तु जा झाए बटसू जा नहीं पकाड़ा तु ज्या तू जा थैं पूष फेक्टर हो गया अप एक प्रकाशित कहानी है किसके द्वारा लिखी गई थी यह यूजी सी नेट के अंदर में भी आ चुका है सुल्ताना का ड्रीम यह याद रखना है आप लोगों ने बेगम रुकईया शेखावत हुसैन ने लिखी थी बेगम रुकईया शेखावत हुसैन ने इस पुस्तक को खोले थे तो पटना में मुस्लिम लड़कियों के लिए स्कूल किसने खोले थे मुस्लिम बच्चियों के लिए प्राइमरी स्कूल कि बच्चियों को पढ़ने नहीं दिया जाता था मुस्लिम समाज में पहले में स्कूल जाकर तो उन्होंने स्कूल खोले थे तो आप लोग हमारे भारत की संविधान के अंदर में कौन से प्रकार की समानता है यह दो तीन बार आचुका अलग-अलग शिफ्ट के अंदर में कोश्यन आप लोगों का हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभूत्व संपन्य समाजवादी धर्म निर्पेक्ष लोग तंतर अत्म अशर की समता आपको प्रवाइट की जाएंगी तो प्रतिष्था तीके प्रतिष्था मतलब आप लोग अपनी रिस्पेक्ट को बढ़ा सको अगर मांदो आप छोटी जाती में सोकॉल्ड वैसे जाती प्रता वैसे कुछ होता निंग नहीं कुछ भी नहीं है कि सब मनुष् पhraser की समान ता वसर की समानता आज़सर की समानता यह लिख लोगों से निक्स को शीन के तरब में अगे बढ़ते हैं से अपलोगों के लगभग-बहा दो हजार साल पहले के रेशम-मार्ग पर नियंतर ogenintren ख essaset reasonuse tw这样 को पता होना जिये हमारा ये हमारी दुनिया है मान लो यहां पर में हमारा बहरत है एंजांपल यह है चाइना और यहां पर मैं ये व्यॉरोप और मद्य मद्ये अशिया तो यहां से क्या होता था फ्रेंट्स यहां तो बाइरत में इनका साशन रहा है, मध्धे एशिया से लेकर भारत तक इनका साशन फैला हुआ था, कुशान राजा हो का याद रखना आप सभी लोगोंने, इंपोर्टन्ट है एक्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है, देखें, 1900 के करीब लोग हो चुके सारे लोग जल्दी जल्दी से शेर कर देंगे, लाइक और शेयर कर देंगे, तो आटोमेटिकली ये सेशन आगे बढ़ जाएगा, तीन हजार जब तक होते रहेंगे, तब तक पढ़ातार होंगा मैं आपको, रात चाहे आप चार बजे तक अगर बैट सकते हो, तीन हजार मैं चार बजे तक पढ़ाने के लिए राद भर और उसी एनरजी के साथ में पढ़ाऊंगा आपको, चार बजे तक, तो देखिए फ्रेंट्स, अगर मैं रेशम की बात करूँ आप लोगों से, तो रेशम जो है, स्मूथ आप लोगों का एक घ्लोसी कलर का कपड़ा होता है आप लोगों का ठीके इसको बनाने की प्रक्रिया बड़ी कॉंप्लिकेटेड है जो रेशम का कीड़ा होता है, उसको पालना होता है आप लोगों को ठीके, और उसके रेशे से फिर रेशम का कपड़ा बनता है, रेशम का आविशकार कहाँ पर में हुआ था, जल्दी तक उसको सीक्रेट रखा पता उन सब को था पर छुपा के रखा था उन लोगों ने इस तरीके से वह थी डियाट डायोग में याद आ रहे हैं पता था उनको लेकिन छुपा के रखा उन लोगोंने बाद में पिर दुनिया भर के अंदर में फैल गाई है तो रेशम बनानी की तकनीक काविशकार चाइना में 7000 साल पहले हुआ था लेकिन उन्होंने 1000 साल तक छुपा के रखा जिस रूट से यह व्यापार होता था उस रूट को क्या कहते थे आप यह रास्ते को क्या कहते थे सिल्क रूट कहते थे और कुशान राजाओं ने सबसे अच्छे सबसे लंब और प्रचों की ज़रूरत है तभी लोग जल्दी जल्दी से यहाँ पर मैं शेयर कर देंगे तो कुशान राजा यहाद रखना डायेकल आप लोग यहाँ अपर में बन जाएगा नेक्स पॉइंट के तरफ में आगे बढ़ते आप लोगों के नेक्स कोसन आप लोगों को आ यह याद रखेंगे friends आप लोग की नदी के war तको क्या कहते हो live scripture लाफ लेवीज कहते हो आप से उत्थ Aww नदी के उठ्ट बंद यह लीवीज कहा जाता है ली इस elements के यह यह नदी उठे उवे तठका आप लोग क्या कहते हो लीवीस कहते नदी के उठे उवे तठक पनद या फिर लीवीस जैसे यह नदी है फाई नदी का पानी नहीं तोahu इदर उद्र पानी को उठानी की इस्चला गया उधर चला गया तो एक तट मंड होता हुट उत्था होता है इसको तठबंद कहते हैं आप लोग यह आदए अप लोगों नदी में बाढ के कारण जो बाढ का मैदानी इसको आप लोग फ्लट प्लेन बोलते हो छर्ना पानी ऊपर से जो गिरता उसको छर्ना लोएस का मतलब क्या होता है जो रेद के कंड होते हैं न हवा म उसना कहा करते हैं रित के कंड को उडा कर लेकर जाते हैं जमा देते हैं मानलो bunlar aga आप रहेळें जोड़ाखो उड़ जानronics जाते हैं निञ्षय अगल कि आतर जयाते हैं आंतर ओर रिट के गणम हो जआते हैं आतरको इसटान से दर उसको रोढ कि यहुदू आपलोगों कि क्या कहते हैं अपने प्रिंटक को सब्सक् disgust के रप में आगे बढ़ते हैं Patreon को लग कि इस चुशन का अंसर कीजी आपसभी इंपॉर्टन दिवन तरफ आपका इसर्भी बुला की वह कुछ जब आप लोगों का फुलमुन डे होता है क्या बोला है, when moon and earth are in the same line, then tides are highest, ठीक है, when ocean water gets drawn in diagonally opposite direction by the gravitational pull of sun and earth, then tides are lowest, देखो, तूरिय के साथ में, अगर सूरज, पृत्वी और चंदरमा, तीनो एक रेखा में होंगे, तो अव्यस सी बात है friends की, यहां पर में ही पानी का, पानी जो है, यहां पर में सबसे जादा high tides बन बनाएंगा यहां पर में, जो हिस्सा चंदर इसके सायत में होंगा, high tides बनाएंगा आपका, लेकिन अगर मान लीजिए कि यहां पर में हैं आप लोगों का, trigonally 90 degree वाला बन गया, तो नीप टाइड बनेंगा आप लोगों का, उतनी लहरे उठेंगी लेकिन उतनी उची नह में हो, तो पानी का बहाव, पानी जो है, friends, obviously बात है कि यहां पर में चंदरमा के कारण, यहां पर में जादा रहेगा, बड़ी-बड़ी लहरे उठेंगी, लेकिन जब 90 degree वाला कोन बनाएंगा, तो टाइड उठेंगी, लेकिन कम वाली टाइड उठेंगी, आप लोगों की कम टाइड उठेंगी, यह याद रखना है आप लोगोंने, ऒबिल्कुल सही था आप लोगों का दोनों के, यहां पानी जाता है, व्सको लगों के फ्रिंग टाइड करतेंगे, लगों क maple के, व्सको प्रिंग टाइड किया पूलेंगे, लिहां उठेंगी, ख्र्ण उच्छ जुआर भाटा कहते है जो उच्छ जुआर को ही, thick pot जो को ही, high tide को ही, उच्छ जुआर कहा जाता है, on the spring tide का मतलब ही हो गया आप लोगों का उच्छ जुआर ज्यंक टो तो ये c आप लोगों का गलत है, आप लोगों का आंसर हो जाईएगा बोथ a and b. तो दोनों सही थे आप लोगों के. Next question के तरब में आगे बढ़ते हैं आप लोगों के. ये, आप लोगों का next question है यहाँ पर में. आप लोगों का who was appointed as दिवान ऑ बंगाल on 12th August 1765. बंगाल का दिवान किसको बनाया गया था तो बंगाल का जो दिवान है फ्रेंट सी रॉबर्ट क्लाइव को बनाया गया था एक्चुल में क्या हुआ सत्रासोपैसट से पहले एक साल पहले 1764 के अंदर में जो लड़ाई हुई थी उसका नाम आप लोग में को कमेंड बॉक्स म की लड़ाई हुई थी जिससे के बंगाल बिहार और उडिसा का दिवानी अधिकार जो है दिवानी अधिकार का मतलब क्या होता है कोई बता सकता है एक दिवानी अधिकार का मतलब होता है टैक्स इकठा करने का अधिकार तो टैक्स इकठा करने का जो अधिकार है फ्रेंट स सबसे टेक्स वहासूल कर रहा है कोई इंसान होंगा कोई ना कोई वहाँ पर में जो जाएंगा जिसकी जिम्मेदारी होंगी तो रॉबर्ट क्लाइव उस समय जो है इस्ट इंडिया कंपणी के गवर्णर थे उनको दिवान न्यूक्त किया गया था यह याद रखनें आप लो यह भी आद रखनें आप लोगोंने नौ फ्रेंट्स इस कोश्चन का अंसर कीजिए भू राजस वो कि कौन से समझोतों में राजा और तालुकदारों को जमिनदारों के रूप में माननेता दी गई अंग्रेजों ने हमारे भारत के कई सारे इलाकों के अंदर में कभजा कर आलुकदार का मतला होता है friends जो ओन चलती है और जो लोगों की चलता है बाहुबलि टाइप बपो लोगों लोगों को यहां का जमीन की मालीकानहक दे दिया गया और बोला गया कि आप किसानों से टेक्स वसूल करो और East India Company को लाकर दे दौ ठीक है और जो आमाउंट आपने पचाए लाके को बोला कि तूमने रूपर अ क्सानों करो तुसमारी मर्जी वसूलब चलू करो तुम्हारी मर्जी इतना भी इकठा करोंगे हमको एक अमाउंट तुमने लाकर देना है जो बचेंगा वो तुम रख लेना तो था ही समझो होता जो था आपका पर्मनेंट सेटलमेंट जिसके अंदर में राजा और तालुकदारों को यह बोला गया कि भाई आप लोग जो है क्या कीजिए यहां पर में जम जमीनदार थे ना यहां पर में इसी वज़े से इसको जमीनदारी सिस्टम भी बोला जाता है जमीनदारी सिस्टम भी बोला जाता है इसको जमीनदारी सिस्टम भी बोला जाता है इसको जमीनदारी सिस्टम भी इसको बोलते है यह याद रखने है आप सभी लोगोंने इंप complete हो चुकिए उननीसों से ज्यादा लाइक सोगी जल्दी है अप लोगों आप लोगों ने थीक है तो परमनंट सेटलमेंट जो है आप लोगों का ठीक है 1793 को क्या कहा जाता है कमेंट करके बताओ जल्दी से पर्मनेंट सेटलमेंट को क्या बोलते हो आप लोग जमीनदारी सेटलमेंट भी बोलते हैं कौन वॉलीज चाल्स कौन वॉलीज जो थे उस समय में बंगाल के गवर्नर थे जिन्हों ने इसको लगाया था किसने लगाया था पर्मनेंट सेटलमेंट या जमीनदारी बंदोबस थाई बंदोबस या जमीनदरी बंदोबस ठीके एkal 2 लिसको पर मननने चाल् memb इसनने लगाया था इसको बनाया गया तो जमीनदार राजा और तालूगदकर जो थे उसी लाकिए के उनको जमीनदार बनाया गया था और इन जमीन धारों की जिम्य दारी कि भाई देखो आपको आज जो है 120 रुपे मिले जिसमें से 100 रुपे आपको अंग्रेजों को देना था 20 रुपे आपके बस बच गये तो आप क्या करोंगे अगर आप जमींदार होते तो 10 रुपे अपने पास रखते और 10 रुपे उसमें इंवेस्ट कर देते जमीन में किसा इसले बार आपका 180 रुपे की इंकम आई वहां से क्या आपने इंवेस्ट किया तो ऑव्यसी बाते किसानों की उपज बढ़ेंगी ज्यादा टेक्स मिलेंगा आपको 80 रुपे बच गया आप 50 रुपे इंवेस्ट कर दो ऐसा अंग्रेजों को लगा कि इंवेस्ट करेंगे लेकिन जमीनदारों ने ऐसा नहीं किया जमीनदार जित्ता आता था उतने पास रख लेते थे इस वज़े से सिस्टम ही फेल हो गया आपका जमीनदारी वाला सिस्टम पर्मनेंट सेटलमेंट बंगाल बिहार और उडिसा के इलाके में लागू था गवर्नर जनरल कौन थे यह आप लोग आंसर करेंगे फ्रेंट्स एक है जी हाँ बीपी असी में भी यह काम आएंगा आप लोगों का बिल्कुल जी हाँ जमीनदार लोगों ने निवेश नहीं किया था आप लोगों का डारेक्ट ली आंसर आऊगे चाल्स कॉन वर्लिस और यह आप लोग बता दोंगे कौन सा वाला साल था हो और यह आप लोग बताओंगे में को कमेंड करेंगे जल्दी जल्दी से और शैनल को सब्सक्राइब भी करते रहना है आप लोगों ने देखिए कौन से वाले व्यवस्था की बात हो रही है इसमें से ठीक है आप लोगों को बताने किस व्यवस्था के बारे में यहां पर में बात हो रही है तो सिंपल सी बात है अगर मैं आप लोगों से बात करूं यहां पर मैं इस पर्टिकुलर कोशन की आप लोगों से तो भाई हॉल्ट म एकेंजी ठीक है और गाओ का मुख्या तो सबसे सिंपल सी बात है कि गाओ के मुख्या को टेक्स वसूल करने की जिम्यदारी कब कहा दी गई थी तो आप लोगों को एक मैप मैंने जो अभी दिखाया था यहां पर में आप देखिए यह है बंगाल का इलाखा यह है दक्षिन मांडुन नौर्फ वेस्ट रीजिन में मेहल चतंप महहल्वारी सेटलमेट महल का मतलब होता है थी कहा है क्ई नौर्थ वेस्ट रिजिएन में में महल रिए प्षिन में मेहल मतलब गाओ मुख्या जब ढ wond वसूल करेंगा, इस गोकुल गाउ से पैसे जमा करेंगा, और पैसे लाकर किसको दे देंगा? अंग्रेजों को लाकर दे देगा, यह याद रखनेंगे आप लोगों ने, अंग्रेजों को लिजाकर वो पैसे दे देंगा, इस system को HALT Macanzy ने डिराइव किया था, किसने, Halt McKenzie ने 822 में, उत्तर पश्चीमी प्रांत के अंदर में, इसमें गाओ का जो मुखिया होता था न, वो tax वसूल करता था, यह याद रखने आप लोगों ने, इसमें महल का मतलब क्या होता था, महल का मतलब होता था, एक ऐसा गाओ, या गाओ का समुह, जहां से revenue इकठ किया जाता हो, तो आप लोगों से यह भी पूछ सकते हैं, महल का मतलब क्या होता है, तो यह भी आप लोग थोड़ा सा याद रख लेना, आप लोग, गाओ का मुखिया जो होता था, उसको tax वसूल करने की जिम्मेदारी दी गई थी, अच्छा, अब इतना खर्चा हो गया मालिक, तो रियोतवारी settlement के बारे में भी बताई देता हूँ न, दक्षिन भारत के अंदर में आप लोगों का, दक्षिन भारत के अंदर में कोई जमिनदार नहीं थे, तो अलेक्जेंडर रीड जो था, एक अलेक्जेंडर रीड नाम के अंदर में एक experiment किया जाए, उसने यहाँ पर में टीपु सुल्तान का इलाका जब अभी नया नया ही जीता था उन्होंने, उसमें एक experiment किया, बोले direct किसानों के साथ में agreement करते है कि किसानों से हम लोग, अंग्रेज लोग directly tax वसूल किया करेंगे, तो यहाँ पर में रियोत इसमें रियोत का मतलब क्या है? किसान है, रियोत का मतलब ही है किसान, सभी लोग लिखेंगे रियोत का मतलब क्या है? किसान, किसानों से directly, अंग्रेज लोग जो है direct उनके साथ contract करते थे और उनसे directly tax वसूल किया करते थे, इसी वज़े से इसको रियोत वारी settlement बोला जाता है रियोत्वारी सेटलमेंट सबसे पहले अलेक्जेंडर रीड ने टीपू सुल्तान के इलाके में ट्राइ किया था फिर बात में पूरे ये सिस्टम बड़ा मस्त लगा तो मुन्रो भाई साब जो थे उन्होंने बुला कि काम करते हैं हम इसको पूरे के पूरे मदरास प्रांत म में किसने इसको लागू किया था मदरास के गवर्नर थॉमस मुन्रो ने इसी वज़े से इसको मुन्रो सिस्टम भी कहा जाता है वैसे इसको रीड सिस्टम या अलेक्जेंडर सिस्टम बोला जाना चाहिए था भावरे ने खिलाया फूल फूल को ले गया राजकूर वाली ब किस ने स्टार्ट किया था तो अलेक्शेंडरी ने स्टार्ट किया था यह आप लोगों के तरफ में आगे बढ़ते हैं हमारे आपको पताने इस राजसों बंदोबस के अंतरगत राजसों एकठा करने और उसे महल ठीक है अंग्रेजों के समय में जहां से टैक्सी कठा किया जाता है महलवारी बंदोबस्ट ठीक है और कहा पर में लागू था यह उत्तर पश्चीमी प्रांत के अंदर में इसधर वाले प्रांत के अंदर में खताम हो गई बात समझ में आगया आप लोगों को कितना सिंपल सा था गाओ का मुख्या बोला और आप लोगों का आंसर यहां पर में आ गया खताम हो गई बात नेक्स कोश्चन के तरप में आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स यहां पर में हमारे आपको बताना है कि नील की खेती करने की द जिसको इस्तेमाल कपडों को रंगने के लिए किया जाता है तो एक होता है नीज सिस्टम इंडिगो उगाने का सिस्टम और रियोती अगर कोई बागान मालिक है बागान मालिक मतलब जो इंडिगो चाहता है वो इंडिगो उसको चाहिए उसको बागान मालिक बोलते है अग का मतलब होता है आप लोगों का फ्रेंड किसान ठीक है अगर किसानों से जो है उगवाया जा रहा है किसानों से कॉंट्रेक्ट के ओपर में उगवाया जा रहा है नील को तो उसको रियोती सिस्टम बोलते है आप लोग तो यह याद अप लोगों ने अगर निज सिस्टम है त कोंट्रेक्ट के ओपर में किसानों से उगवाएगा ठीक है रिच और रियती ऐसे दो सिस्टम थे भारत में इंडिगो नील उत्पादन के ठीक है तो रियती सिस्टम जो था आपका उन दोनों में फरक देखो डारिकली जो है कंट्रोल किया जाता था प्लांटर्स के द्वारा बागान मालिकों के द्वारा लेकिन फ्रेंड्स आपको पता है इंडिगो कल्टिवेशन जो है वो केवल फर्टाइल एरिया में केवल उपजाव वाले जमीन पर ही की जा सकती है और उपजाव वाली जमीन पहले से ही दूसरे लोगों ने कबजायों होते है तो बिचारों क इतना जादा इफेक्टिव नहीं था तो रहती सिस्टम के तरफ में गए किसानों के साथ में जबरदस्ती की जबरदस्ती उनके साथ में कॉंट्रेक्ट साइन किया उस कॉंट्रेक्ट को सट्टा कहा जाता था कॉंट्रेक्ट को क्या कहा जाता था जल्दी बताओ रहती सिस त्सेम था उसमें किसानों के कॉंट्रe季 को क्या कहा जाता था तो किसानों के नों की सट्ता कहा जाता था यहाद रखने आप लोगों क्या कहा जाता था अंप आपुछांग जाता है तो जो family की वहा 2 ए मैं फुली रहल सबस्ता कि ति दंध क्वाड की ना सबढ़ कर देगर के इस तरीके से भी होता था किसान लोगों को कैश दे दिया जाता था अडवांस में यह लोग पैसा रखो ठीक है नहीं लुगाओ और हमको दो और कम से कम एक चौथा इलाके पर तुमको खेती करनी है तुम्हारा खेज इतना बड़ा उसमें से कम से कम इतने एरिया के अंदर में तुम लोगों ने नील उगाना है बाकी अरिया पर तुमको जो उगाना है वो तुम लोग देख लो इक है चालिए तो यह थोड़ा सा याद रखना है आप लोगों ने अब किसानों को यह पसंद नी आया किसानों ने थोड़े दिन तक तो सहा लेकिन किसानों यह पसंद नी आया उन्होंने कर दिया Blue Rebellion नील विद्रोह अब नील विद्रोह कर दिया और आप लोगों को आंसर भी दिख गया इसका डायरेक्ट डायरेक्ट से तो यह कैसा विद्रोह हुआ जिसमें विद्रोह हो नहीं नहीं दिया गया यहां पर में टीम क्या हो रहा है य जमीनदारों ने समर्थन किया विद्रों की आसाम यहार इसे नहीं की भाज यह लोगों के बिचार किसानों के साथ में जबरदस्ती जो है वह अ Bel डव क्या कर रहे बिज्सक्रिस लोगों का साथ धिया अंग्डियज का साथ जया इस समय में Blue Rebellion में Blue Rebellion का अंगों का यह दोग्हँ लागों को अमीत यूवलिए घी अ tür खरेए नायर अंधुन टेम हुआ हम अ плग बहुत लोगों को संमर्थन हासिल था रियोत लो apt ऺएंग के नील उगाने के समर्थन में विद्रो कर रहे थे क्या कि नील उगाना है हमें हमें नील नहीं उगाना है उनको इसी वज़े से विद्रो कर रहे थे वो लोग नील उगाने दो करके कौन विद्रो करता है नील की खेती जो है तुमारी यहां पर में पुरे पुरे खेत को बरबा नीघ सटताएगा GETS के लुग अखने दो हम लोगों खेख एक गार वाली को के काम करने वालों का सामाजीव आश्कार किया गया जो विलोग अपले काम करते दें वालों का सामाइक बहिशकार किया घया उंको अब यहाइद बड़क रके नी बुलाया जाता था जो बागान मालिकों के लिए काम करते थे थे, इसके आलावा जो है फेंड्स, गोमास्ता होता था, गोमास्ता कौन होता था जो बागान मालीकों का एजेंट था, मान लीजे कि यहां पर में मैं हूँ नील का, मतलब नील विद्रो वाला किसान, ठीक है, और मेरे सारे आप लोग, मेरे साथी लोगो, यहां पर में एक कोई आया, गुमास्ता हमारे पास में, कि चलो, जो तुमको हमने पैसा दिया था, उ बागान मालिकों का एजेंट जो पैसे कलेक्ट करने हमारे पास में आया है अब आ बेटा तू अगले बार वापस से पैसे मांगने के लिए ते को देते हैं पैसे हम लोग तो हमने धना-धन उसकी क्या कर दी हाँ पर में धुलाई कर दी तो गुमास्ता कौन होते थे जो एजे को कमीशन बुलाया गया आप लोगों का इंडी को कमीशन बनाया गया एक मैजिस्ट्रेट थे मैजिस्ट्रेट उस समय के बंगाल के अंदर में एशले एडन उन्होंने देखा कि भाई गुमास्ता लोगों की बहुत पिटाई हो रही है बहुत विद्रो हो रहा है तो उन्ह इंडीγο गाना ने विद्र केदम बात में किन लोगों किया गया गया और फैदेमन नहीं है लेकिन जो पूर धी अगले वाले को रिफ्यूज कर देना इस quar कॉंटेक्ट कर चुके उसको तो पूरा कर लो जो कर दिया है उसको पूरा करना पड़ेगा ऐसा यहां पर में बूला गया आप लोगों का यह याद रखने आप लोगों ने दुआरा डीके बासु निर्देश के बारे में बात करें, तो डीके बासु निर्देश जो है, friends, basically बात करता है, कि जब पुलीस आपको पकडने के लिए आएंगी, इन बच्चों ने अभी तक भी हाँ पर शेर नहीं किया, लाइक नहीं किया, पुलीस जब आपको पकडने के कि Skill más. गी में इंटरोगेशन, किरिफतारी के दोराण किसी को नजर बंध कर रहे है उसके दोराण, पूछताच कर रहे है किसी से, उस दोराण पुलीस ने कैसी किन चीजों का पालन करना है, वो पालन 2800 लोग अगर एक साथ like and share मार देंगे ना सभी लोग ठीक है तो मुझे पूरी उम्मीद है कि हम 3000 का अखड़ा पार कर जाएंगे सभी के सभी लोग और आज पढ़ने आप लोगों ने क्योंकि जब तक करें में ही करियल कजए कर अंदर में सेशंस कोट के अंदर में तुपरिम कोट के अंदर में या हाइश कोट में तीन चीज़े थे अगर आप खुश नहीं हो तो फिर आप लोग जा सकते हो Supreme Court के अंदर में Supreme Court के अंदर में то District Court से Zila जैज से खुश नहीं हो तो आप लोग हाई कोट जाओंगे उसके बाद में याद रखने अपने उच्छ नियाले में और फिर उच्छ नियाले से भी खुश नहीं हो तो उच्छ तम नियाले में इसको अपीलिय व्यवस्ता कहा जाता है भारत के अंदर में अपीलिय व्यवस् पंडिता रमाबाई के बारे में ठीक है तो पंडिता रमाबाई एक्जाम में पूछा गया कोश्चन भाई लोग गरम गरम एक्जाम में पूछा गया कोश्चन उन्तिस्सो पार हो गया है आप सभी लोगों को congratulations, जल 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 दी से चैनल को subscribe भी करते रहेंगे, ताकि ऐसे ही मज़ा आजाए आप लोगों को पढ़ाने में, तो देखे, अगर मैं बात करूँ यहाँ पर में पंडिता रमाबाई के बारे में, तो पंडिता रमाबाई जो है friends, उन्होंने क्या किया था, विद्वा ग्रह खो जाता थी, इसी वज़े से उनको पंडिता कहा जाता था, यह भी एक question आ चुका है, पंडिता रमाबाई को क्यों पंडिता कहा जाता था, क्योंकि वो संस्कृत की बहुत बड़ी जाता थी, यह आप लोगों ने याद रखना है friends, दूसरा भी सही है, पंडिता रमाबाई न पंडिता रमाबाई का मानना था, कि लोवर कास्ट की जो महिलाय है, उनको एटलिस उनके घर में, उनके परिवार के अंदर में, उनके पती का, उनके लोगों का साथ होता है, उन लोगों के साथ में जादा अन्याय होता है, ऐसा इनका मानना था, ठीक है, कई जगा के उपर किसी को छू नहीं सकते इसके अलावा जो है उन्हों घूंगट में रहना पड़ेगा वो लोग कहीं जा आ नहीं सकते बहुत सारी चीजे रेस्ट्रिक्शन उन्हों पर लगाया जाते ऐसा पंडिता रामाबाई का कहना है मैं नहीं कह रहा पंडिता रामाबाई ने अपर कास् के लिए उफरी जाती के महिलाओं के उपर में उन्होंने लिखाता तो ये दूस्ट्रा वाला गलत है आपका लोवर कास्ट नहीं यहां क्या होना चाहिए था आप लोग बताओ मेरे को जल्दी आप लोग करेंगों सो जाएंगा यह तो चलो ठीक है यह यहां से हो आपको बताने हैं, आप मध्य भारत के प्राचिंतम क्रिशी शेत्रों पर परियोजना पर कारे कर रही है, या कर रहे है, ओ माई गॉड देखो मध्य भारत मध्य भारत की बात हो रही है यहां पर में तो मध्य भारत पर आजओ मध्य भारत मतलब इस एरिया के कही तो भी बात हो रही है यहां पर में खेती के शेत्रों की परियोजना पर काम कर रहे हैं मतलब आप किस बारे में काम कर रहे हैं जयांत नौर्थ वेस्ट के अंदर में चीर लीचा, ही वी नहीं सकता। मिन्हें ल२घ कि यहाठ में लुट आप पुrhहाई आप लोगोक कोश्व wolves já पड़ोगों जल्दी से कोश्वर में आप लोगों को कबीश बोला गया कि मध्य भारत के प्राचिंतम करशीषrale पर अला परी तयार कर रहे है तो आप किस बारे में पढ़ा रहे हो बच्चों को, आप लोग विंधिया शेत्र के बारे में पढ़ा रहे हो, विंधिया शेत्र के उत्तर भाग के अंदर में इस वाले भाग के अंदर में उत्तर वाले भाग में चावल की खेती के सबूत मिलते हैं, आप लोगों को मिलते हैं, यह याद रखना है इंपोर्टन पॉइंट एक्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है तो प्लीज इसको याद रखेंगे आप लोग एक गारो हिल्स नौर्थ इस्ट के अंदर में लेको सेम कोश्चन सेम टू सेम कोश्चन मैंने आपको दिया चलो यहां पर मैं मध्य भारत के ब बोला तो गारो हिल्स आप लोगों को कहा मिलेंगी यहां पर में मिघाले के अंदर में गारो हिल्स आप लोगों को मिलेंगी उसके बाद में अगर आप लोगों से बोला जाए नौर्थ वेस्ट के अंदर में नौर्थ वेस्ट के अंदर में उत्तर पुर्वी इलाकों में तो यहां पर मैं किर्थर और सुलेमान की पहाडिया मध्या भारत बोले तो विंद्या रेंज आप लोगों की विंद्या ऐसे आप लोगों को तीनों के तीनों कोश्चन आप लोगों से पुछे जा सकते हैं क्या बात है क्रिश्चन मिशनरी जो है क्रिश्चन मिशनरी उन्होंने स्कूल को कैसे मैनेज किया क्रिश्चन या इसाई मिशनरी अपनी विद्यालेओं के माध्यम से क्या कर पाए मतलब उन्होंने कुछ तो किया है क्रिश्चन मिशनरी जो स्कूल थी मध्य भारत के अंदर में भारत में पहले Christian schools नहीं हुआ करते थे, उनके आने के कारण क्या हुआ, ठीक है, उनके आने के कारण, हमारे जो tribal group थे, जितनी भी caste थी, जितनी भी caste अलग-अलग caste system थी, उनमें equality और justice की भावन आई, क्योंकि जब अंग्रेज आये, तो वो लोग जात्पात में तो मानते नहीं थे, कि यह चोटी जाती का, यह बड़ी जाती का है, वो सबको equally treat करते थे, वो सब लोगों को, और इसाई स्कूल में अगर कोई बच्चा जो है, छोटी caste का जाता था, तो उसको equally treat किया जाता था, तो इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने इंट्रोड्यूस कर दिया, equality और justice की भावना, और यही चीज आप लोगों को महात्मा जोती राओ, फुले के अंदर में देखने के लिए मिलती है, आप लोगों को याद रखना है कि महात्मा जोती राओ, फुले, मिशनरी स्कूल से पढ़े थे, इसी वजे से उनके विचार करांतिकारी थे, उन्होंने गुला को अमेरिका के जो स्लेव थे उन लोगों को वो दिखाने के लिए कि भारत में भी तो ऐसे ही हो रहा है गर के तो क्रिश्चन मिशनरी स्कूल ने भारत के अंदर में क्या किया ट्राइबल लोगों के अंदर में एक्वैलिटी और जस्टीस का ऐडिया यह याद रखोंगे कि न लोगों को पता होना चाहिए फ्रेंद्स इतिल्ट क्या बला है यह स्टिल्ट स्टिल्ट तेके अगर मान लिजिए कि बहुत ज्यादा बारीश आरही आ आप लोगों कि रस प्लाटफॉर्म के उपर में बनाया जाता है या बरफबारी हो रही है तो थोड़ा उचाई के थोड़ा उचाई के उपर में मालो यह जमीन है तो थोड़ा उचाई के उपर में जो घर बनाया जाता है ऐसे ऐसे जो एक बंगला बने नियारा थोड़ा उचाई पर बनाते हो जमीन से थोड़ा उचाई के उपर में तो यह बनाया जाता है आप लोगों का ऐसी एरिया के अं पानी नीचे और पानी जमा होता रहेंगा तो कितना डिक्कत वाली बात है ना चत तूड़ जाएंगे आप लोगों की इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आप लोगों का क्या होता है स्टिल्ट्स बनाए जाते है यह रेज्ड प्लैट्फॉर्म वाले एरिया में बनाए जाते रेनी सीजन वाले लागों के अंदर में क्योंकि पानी नीचे में अक्यूमलेट हो जाता है घर में पानी घूसना जाए इसी वज़े से आप लोग स्टिल्ट्स वाले एरिया में बनाते हो ऊचा प्लैट्फॉर्म अथ्वा स्टिल्ट्स ठीक है तो यह याद रखेंगे आड इसेंड़ रखेंगे और और नीचे वुक्रीलाभ। चाहिते हैं वाले इंचा वह इंचार प्लैट्स पुछेएंगा। तौह तो यह पीटेट से क्यों सा चाहिते हैं और आप लोगों को का उम्स्वार में निर्मल एक निलामी निलामी में तीन बजी जाता है और को यह निर्मल भाहिया है हमारे बड़े व्यापारी है एक निलामी में जाता है बहुत सारे सब्सक्राइब बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-ब फ्रेंग कि होल सेलर ओ हो जाएंगा तो यहां पर में आपको याद रखने हैं फ्रेंच की होल सेलर हो परशन होता है जो बड़े कॉंटिटी के अंदर में चुह है अमाउंट के अंदर में लोगों को बेचता है तो निर्मल यहां क्या कर रहा है होलसेलर है जो बड़े मात्रम में वेजेटेबल्स खरीद रहा है और छोटे जो होकर्स या जो शॉपकीपर से उनको दे रहा है रिटेलर वह लोग होते हैं जो छोटे बिजनेसमेन होते हैं या लाइक एंड शेयर करते रहेंगे और टीचिंग परिक्षय चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे ताकि मैं ऐसे ही आप लोगों को एनर्जी के साथ में पढ़ाता हूँ मेरी एनर्जी आप लोगों के हाथ में हैं सिंपल भाशा में बात करूं तो मेरी एनर्जी आप लोगों के हाथ में जब तक आप लोग का साथ रहेंगा उतनी जादा में एनर्जी के साथ में पढ़ाता रहोंगा तो सूरत की हुंडी बहुत ही फेमस है हुंडी का मतलब होता है फ्रेंड बेसिकली आप लोगों का एक ऐसा रिकॉर्ड ठीक है जिसके अंदर में आपने कि पैसा जमा करते थे बैंकिंग बैंक में कैसे जमा करते हो पैसा तो आपको रिसीप मिलती है तो वैसे ही हुंडी होती थी जैसे यह बॉम्बे प्रांत की एक हुंडी है तो वैसी सूरत की हुंडी हुआ करती थी जिसको पूरे दुनिया भर के काफी सारे शेहरों में उसकी की जाती थी तो में आप चले जाओ ये शुरत की रग दो बस लिए पैसे रखा है है मजह टांसामन लेके जाओ सामन लेकर तुम से ज़ाओ रखेजिगे सुहां पैसा तो सुरक्षित बाद बसरा एराक के अंदर में चले जाओ बेल्जियम चले जाओ वहां तक यह सूरत की हुंडी जो थी उसकी रिस्पेक्ट होती थी कि सूरत की हुंडी मतला पैसा सुरक्षित है जल्दी से पढ़ो आप लोगों कि आप लोगों कि यहां पर में आंसर जो है फ्रेंग्स आप लोगों का सिंपल भाशा में हो जाएगा कि इस नोट रिकॉर्डिंग डिपॉजिट मेड़ बाया परसन एक रिकॉर्ड है जिसके अंदर में परसन ने कितने पैसे जमा किया वह आपको बताना है कि किस गवर्नर जनल ने घोशना कि कि बहादूर शाह जफर आखरी मुगल बास्टा होंगे इंपोर्टन्ट मार्क करो इसको बहुत जादा इंपोर्टन्ट एक देखिए फ्रेंड्स मैं बात बताना चाहूंगा आप लोगों को एक पात थी आप लोगों क कि बहादूर शाह जफर की मृत्यू के बाद जो उनके वंशज रहेंगे उनको लाल किले से रेड फोट जो है लाल किले से उनको बाहर निकाल दिया जाएगा इसको बहादूर शाह जफर के मरने के बाद में उनके वंशज लोगों को उनको कई और रखा जाएगा फिर जब मर जाएंगे तो उनके बाद में किसी को भी बाश्चा नहीं माना जाएंगा केवल प्रिंस माना जाएंगा बाश्चा नहीं माना जाएंगा बादूर्शा जाफर जो है आखरी बाश्चा होंगे कैनिंग ने बोला कि उनके बेटों को केवल प्रिंस बोला जाएंगा तो प्लीज इसको तोड़ा सा याद रखिए आप लोग 1848 के अंदर में आया आप लोगों का Lord Dalhousie उसके अगले ही साल उसने घोशना कर दी Lord Dalhousie ने कि बहादूर शाह जफर जब मर जाएंगे तो उनके घरवालों को लाल किले से बाहर निकाल दिया जाएगा तो उसके बाद में एक सफेद मुहा आया यह Lord Kenning इसने बोला बहादूर शाह जफर जब मर जाएंगे तो उनके बाद में किसी को भी राजा नहीं माना जाएंगा केवल प्रिंस माना जाएगा और मैं तब इनकी सूरत को देख रहू हूँ है मार दो बेटा मतलब सब इनके मरने की दुआ कर रह मरने मरने की बात कर रहें यह आया सफेद मुहा यह बोल रही कि जब मर जाएंगे तो आखरी अरे भाई तुम्हारे प्रिंस की बात कर चार पाच प्रिंस और कर सकते थे उस समय में वह जबर्दस्ती बिचारा इंसान यार है ना कि अधरि हम लोग यहां पर में फ्रेंट्स का पहला स्वतंत्रशाशा कौन था गुप्तावश फ्रेंड्स बहुन का स्वानी कोहा जाता है golden age of इंडिया भारत का स्वर्ण काल कहा जाता है, इसका पहला स्वतंत्र शाशक कौन था ही आप लोगों को बताना है, स्वतंत्र शाशक, गुपता वंश का संस्थापक बोला जाए ना, आप लोगों से संस्थापक, ठीके ये भी दिया हुआ है, आप लोगों को याद रहने है, संस्थाप था किसी और के अधिन काम नहीं करता था तो वह था आपका चंदरगुप्त एक तो बी इस दा करेक्ट आंसर चंदरगुप्त एक जो है यह पहला साशक था अगर फाउंडर कौन था यह बोला जाए तो आंसर होंगा श्रीगुप्त पाउंडर अगर पहला स्वतंतर शाशक ब कि उपाधी धारन करने वाला महाराजा ठीक है महाराजा अधिराज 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 कि उपाधी धारन करने वाला पहला कौन था तो वह चंदरगुप्त वन था और उसके बाद में उसका बेटा महाराजा अधिराज की धारन किती उपाधी तो यह भी आद रखने आप पिता पुत्रों ने क्या किया था फ्रेंड्स इन्होंने जो है महाराजा अधिराश की उपाधी धारन की थी क्या बाते फ्रेंड्स एक तीस सो लाइव के करीब पॉच गया और एक तीस सो लाइक्स कंपलीट हो गया देखे मैं पढ़ाने पढ़ाते पढ़ाते में इता दुभूली गया कि तीन हजार लाइक्स भी तीन हजार से जादा लाइक्स आप लोगों का नेक्स्ट को चुक्रिया तरफ में हम लोग यह उच्पा या एक्जाम के अंदर में तो आप को पता होना चीहकि उसको कहा जाना है मुंबई से दिल्ली जाना है तो अव्यस सी बात है वहां सम्मदुरी रास्ता जलमार्क तो है को काटो कोई को काटो एक को काटो एक को काटो आंसर आपका आपका attempts हो गया simple सी बात थी है oldest rock in the world are found in Prachintam chattan, सबसे पुरानी चट्टाने कहापर में मिली आप लोगों को दुनिया की सबसे पुरानी वाली चट्टाने तो दुनिया की सबसे पुरानी चट्टाने जो है आप लोगों को फ्रेंट्स पश्चीमी ऑस्ट्रेलिया में मिली है Western सबसे पुरानी है आपको प्लीज इसको या दखना है तो ओल्डेस रॉक इंद वर्ल्ड ये एक्जाम में आएंगा या दखना है सबसे पुरानी चट्टाने डुयू में दिया हुआ है सबसे ओल्डेस रॉक्स सबसे पुरानी चट्टाने दुनिया की कहा मिली आप लोगों क Western Australia, Pase Adm consultation में इस सबसे रेरेस्ट गॉन साइ की सबसे रेरेस्ट डायमट काॉनसा है हीरा काॉनसा सबसे रेरेस्ट वाला वैसे तो यहाँ परमें आप लोग जो है यहाँ परर में रेर हीरे हो मेरे ग्रीन डायमट सबसे रेर है यह याद रखने है आप लोगोंने, सबसे रेर है ग्रीन डाइमंड आप लोगों का, हारा जो आपका हीरा होता है, वो सबसे रेर है, तो यह भी कोश्चन पुछा जा सकता है, नाच्स कोश्चन के तरफ में आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से, सुमेलित कीजी आप लो यहाँ पर में, आप लोगों का, ठीक है, सुमेलित कीजी, लेकिन यहाँ पर में सुमेलित कौन सा वाला है, ऐसा होना चाहिए था यह कोश्चन, इसके फ्रेमिंग में डिक्कत है, मंगल ग्रह के पास में दो अप लोगों के, फोबोज, फोबोज, और डेमोज, नाम है उनक के पास में 95 है, और सेटन के पास में, अब तो रिकॉर्ड तोड, 145 हो गया है, लो जी, भाहिया, रिकॉर्ड तूड गया, 145 हो चुके है, आप लोगों का थोड़े दिन पहले की ख़बर है, एक सो पैताली हो चुके है, यह याद रखना है आप लोगोंने, यह याद रख सकते हो, बाकी मंगल ग्रह के पास में, पृत्वी के पास में कितने हैं, पृत्वी के पास कितने हैं, आप लोग कमेंड करके बताओ, पृत्वी के पास कितने हैं, पूर्य पूर्व में उदय होता है क्यो की, पूरज जो है, पूरभ से निकलता है क्यो की, क्यो की, क्यो नि सब्सक्राइब है यही एनरजी से रहे हैं चुल्य को सब्सक्राइब क ह कि बंहाँ न फ्लिल एक घ्रम पार कर खो है जो और जा हो अजIG कर स्तुरज से साइस्ट पंढ़त्यूब dwara यह जो बाकी कि चीजे, वो हमने भी पीछे के तरह में थिखंग म्हें एक चीज शुनो मेरी बात .. जो कम है तरू पांने बेmpभाण ज्जो खकी ने चाहिए है मैं आगे जा रहा हूँ मैं मेरे को बाकी की चीजे जो है पीछे जाते विख llev दिखती है डिख शुण में पृत्वी जो है वो पस्चिम से पूरब के तरफ में घूम रही है यह रीजन है आप लोगों का समाज में आगे रीजन आप लोगों को रीजन समझ में आप लोगों को क्या है तो यह याद रखना था आप लोगोंने नेक्स्स पॉइंट के तरफ में आगे बढ़ते हैं देखिए फ्रेंड हमारी पृत्वी जो है इस तरीके से यहां पर घूम रही है याद रखने है आप लोगों ने पस्चीम से पूरब के तरफ में इसी वज़े से सूरज जो है में वह पूरब से पस्चीम के तरफ में जात किने घूमती घूमती है टो एक değंटे के अंदर में 15 धिग्री घूमेंगी पंदरा डिग्री हर एक घंटे में पंदरा डिग्री पृत्वी घूमती है यह याद रखेंगे आप लोग विशुवत रेखा और उत्तरी ध्रू या विशुवत रेखा और दक्षिनी ध्रू के बीच की दूरी क्या होंगी यदी डिग्री में मापा जाए वट वुड़ बीड़ डिस्तंस बिट्वी एक्वेटर एड नौर्थ पोल और बीट्विन लेट्वी इंप साउथ पोल इस मैसरे इंडगी स्यंपल सी बात है बहुत चोटी आप है अगर मान लों कि यह आपका एक्वेटर है जीरू डिग्री आपको पता है हमारी पृत्वी के हमारी पृत्वित बीचों बीच वाला जो एक हमने सरकल बनाया है उसको एकवेटर बोलते है पेस्ट कोंड पोल तक पहुशने में है एकवेटर सोफ फोल तक जाना चाहांगे तो लगेंगे एब extra 13 व के विशुवत रेखा से उत्तरी धुरू या बोला है यहां पर में या विशुवत रेखा से दक्षिनी धुरू दोनों में से कोई एक बता दो तो नभे डिगरी लगेंगे उत्तर तक जाओंगे तो भी नभे डिगरी लगेंगा नभे डिगरी तक साउत में जाएंगे तो भी नभी डिग्री तक लगेंगा आप लोगों को समझे ना कोश्यन जितने भी लोगों ने 180 लगाया भाई वो गलत होगे क्योंकि आप पूरा लगा दे रहे हो पूरा का पूरा उसने बोला या तो इधर से लेकर चले जाओ मेरे को यहां से यहां लेकर चले जाओ या फिर इधर से ऐसे लेकर चले जाओ कोई भी एक तो कितना आएंगा तो 90 आएंगा जो 180 लगा रहे थे उन लोगों का गलत हो गया क्यों गलत हो गया वह मैंने आप लोगों को बता दिया यहां पर में ठीक है इसी वज़े से प्लीज इसको याद रखना इस कोशन का आंसर कर देंगे सभ प्रम प्रम अगे अगर्ण बात करेंगे हमारी इक्वेटर की तो इक्वेटर जो है वह जीरो डिग्री वाली लाइन आए जिरो डिग्री यह एक्वेटर मान लोग इसको 0 डिग्री माना जाता है फिर वन डिग्री टू डिग्री थ्री डिग्री नॉर्थ पोल को आप लोग 90 डिग्री नॉर्थ बोलते हो साउथ पोल को 90 डिग्री साउथ बोलते हो ठीक है साउथ पोल के पास में एक सर्कल और है आप लोगों का जिसको अंटार्क्टिक सर्कल बोला जाता है इसको बोलते ह तो आर्क्टिक सर्कल जो है वह 25.6 दिग्री नॉर्थ में हैं, और शाइचाइज डिग्री नॉर्थ में, तो ओके नॉर्थ पोल नभे डिग्री नॉर्थ में हैं, अब्यस्डी बात है, Tropic of Capricorn बजगे आप लोगों का तो यह है Tropic of Cancer Cancer यह साढ़े 23 डिगरी नौर्थ में है और Tropic of Capricorn है आप लोगों का Capricorn मकर रिखा आप लोगों की यह है 23 डिगरी साउत में क्यूकि एक्वेटर के साउत में हो और equator को zero degree माना जाता है तो आप लोग answer लगा सकते हो comment box के अंदर में बिल्कुल simply, है ना, सबी लोग answer करेंगे यहाँ पर मैं बिल्कुल simple वाला और आप में को एक चीज रहे गई है बस मेरे को बताओ, यह उत्तरी धुरूवरत आपने बता दिये 6.6 degree north है मुझे बताओ, दक्षिनी धुरूवरत का कितना होगा Antarctic Circle भी बोला जाता है उसको English में दक्षिनी धुरूवरत बोलते हैं उसको Hindi में और Hindi में उसको अगा जाता है दक्षिनी धुरूवरत और इंग्लिश में Antarctic Circle बोलते हैं जल्दी जल्दी से, सभी लोग PDF कैसे मिलेंगी सर तो आप लोगों को Teaching Parikshya App के उपर में भी मिल जाएंगी Teaching Parikshya App के उपर में मिल जाएंगी Teaching Parikshya App डाउनलोड कर लेना सभी लोग इसी के साथ में Friends, Danish Shek, जो Telegram Group है उसको भी आप लोग डाउनलोड कर सब 30 डिगरी पूरव में क्या समय होगा बड़ा इंट्रेस्टिंग सा कोश्चन है, ध्यान से लेखिए आप लोग यह हमारी दुनिया है और यहां पर में जो सीधी वाली एक लाइन होती है आप लोगों की इसको लॉंजिट्यूट कहा जाता है जीरो डिगरी लॉंजिट्यूट को ही आप लोग कहते हो ग्रीन वीच लाइन यहां से समय डिसाइड होता है आप लोगों का कि क्या समय हो रहा है पूरे दुनिया, मतलब इंटरनेशनल समय यहां से डिसाइड होता है अगर यहां बारा बज़ रहे है, मानलो 12 p.m. हो रहा है, दो पहर के दो बज़ रहे है तो तीज़ डिगरी पुर्व हो में कितना समय होगा मतलब, basically पूछ रहा है यहां पर में यहां पर में THीज़ डिगरी इस्ट में क्या समय होगा आपको एक चीज़ पता है कि हर पंदरा डिगरी अंदर में एक गंटे का फरक आता है। न इन आवर का। तो थीज डिक कितने गंटे का फरक आएंगा। थीज डिगरी मेंちょっとे रहां भाशिब अंपनोगना। दुगना अब बात आती है कि यह समय में आगे जाया जाया या पीछे जाया जाया इसके लिए बड़ा सिंपल सा लॉजिक है अगर आप इस्ट साइड में जा रहे हो पूरब में जा रहे हो आप लोग तो आपको माइनस करना है समय पीछे जाना है अगर आप लोग वेस्ट में जा रहे हो वेस्ट साइड के अंदर में तो आप लोग ने प्लस करना है वेस्ट में जा रहे हो तो आ यहां पर में 83% लोगों ने करीब यहां पर में सही आंसर दिया है ओके चालिए गुड आगे बढ़ते हम लोग यहां पर में यह भी कोश्चन बहुत ही इंपॉर्टन्ट है और एक्जाम के अंदर में पुछे जाने की बहुत अधिक संभाव ना है इसका आंसर कीजिए सभी लोग जल्दी जल्दी से इसका आंसर कीजिए आप लोग लॉंजिट्यूट का मतलब जो है होता है देशांतर बिल्कुल लॉंजिट्यूट का मतलब देशांतर होता है ठीक है और जो लैट्टिट्यूट होता है उसका मतलब होता है अक्षांश चलिए यह आप लोगों को याद रखना है कि लॉंजिट्यूड जो है आप लोगों का उसको ग्रीन विश्लाइन बोलते हिए लॉंजिट्यूड आपका जीरो डिज्ट्यूड आप लोगों का लॉंजिट्यूड है वेरी गुड बहुत बढ़िया ठीक है तो देखें अब हमें बेशीक पर होता है नहां से समय जो है आप लोगों का सबसे पहले सूरज पूरब में निकलता है आप लोगों का तो पूरब के अंदर में क्या होगा आप लोगों का पूरब के अंदर में पूरब के अंदर में जो है समय पहले हो चुका होगा आप लोगों का पहले हो चुका होगा तो अगर यहां बारा बज़ रहे हैं अगर और 30 डिगरी इस्ट की बात हो रही है क्योंकि यहां समय पहले हो चुका है सूरज यहां से निकल कर आगे आ चुका है पहले सूरज यहां निकलेंगा उसके बाद में सूरज इधर साइड जाते वह एस्ट से वेस्ट के दरब में जाते वह दिखता है आप लोगों का ना तो ऑव्यस सी बात है कि अगर यहां बारा बज़रे तो यहां अल्रेडी बारा बचके भी आगे निकल चुके होंगे तो आप लोगों का जो आंसर रहेगा यहां पर में वहोगा 2 पीम यह याद रखने आप लोगों ने ठीक है दो पहर के 2 बज़रे हों कि सुभा के 10 तो आप लोगों को यह याद रखना है कि जब आप इस्ट में जाते हो तो आपको प्लस करना होता है और जब आप वेस्ट में जाते हो तो आप लोगों को माइनस करना होता है इस्ट में प्लस और वेस्ट में आप लोगों को माइनस करना होता है यह चीज आपको दिग्री वेस्ट में कितना समय होंगा, क्या आप लोग बता सकते हो मुझे, छल्धी से बताइए आप लोग कमेंड करके, इस कोशन का अंसर करो तब तक, इस कोशन का अंसर करें जल्दी से, तो देखिए अगर हम लोग यहां पर में बात करें इस पर्टिकुलर कोश्चन की जो अर्थ का जो मुमेंट है अप लोगों का अर्थ का जो मुमेंट है ठीक है पृत्वी अपने अक्ष पर घुमना इसको क्या कहा जाता है अर्थ का जो मुमेंट है अर्थ का पृत्वी का अ अपने अक्ष पर घुमना रोटेशन पढ़ाता है तो एक ही जोड़ी तीन के साथ लगनियां साथ लगनिया और अन्सर नहीं हो सकता? आर्थ का अपने सूरज के 4 और घूमना एपने सीज के एसे गूमनाति से पूरा फूरा घूम केआना ठुक है इसको परी कारा जाता है परी की जोड़ी 1 के साथ Forget такие ऊपर में हमारा सूरज है मान ओर यह हमारी पूदभी ईधर साइड सूरज के सामने हो अगरा होता है वह बुर्गा होता ओधर साइ Sorry Thank You एक imaginary circle आप को नहीं गिया डिन और रात को विभाजीत करता है उसको प्रदीप्ति वरत कहा है, बोलो sms जल्ली से, क्या कहा जाता है उसको प्रदीप्ति वरत कहा जाता है, जब आप लोगों कि, आप लोग comments आप याद रखने, कि पृत्वि पर दिन और रात का विभाज्र का ठीक है doante और 올कों का उसको importance एककौल ले और लेकॉल ईकौल नाइट कौनसे तब करन् 청ण को आता है एक विक लौ सापकर एकrogen काалась करेंगे अपका कमेंड करके बताएंगे पराइब करना को पृतिवी अपने गिंवर सूरज के चार ओभून थि है एक elliptical path निल्प्तिकल पात के अंदर में आप लोगों का दिर्ग वृत्थाकार path के अंदर में, ठीक है, उसको आप लोग बोलते हैं, उसको आप लोग कहते हो, आप लोग रिवोलूुशन, ठीक है, यह देखी आप लोगों का rotation और वो है revolution, ठीक है, यह आपका rotation है, और यह revolution ह इसको याद रखने आप लोगों ने, जी हाँ, ठीक है, यहाँ पर में आप लोगों में से काफी सारे लोग आंसर कर रहे हैं, 21 जून जो लोग बोल रहे हैं, 21 जून को बड़ा दिन होता है, दिन और रात समान कब होते हैं, बेरी गुड, ठीक है, 21 मर्च और 23 सब्टेम्बर, यह याद रखने हैं आप लोगों ने, देखो, विशू, विशू का मतलब क्या होता है, यहां पर मैं से मिटार हो, द्यान से समझें, सभी लोग, दिन और रात बराबर होने हैं, आप लोगों के, उसको इक्विनोक्स बोलते हैं, 21 मार्च, 21 मार्च और 23 सब्टेम्बर, यह में 37 221 लोग वोने अनदी स सभी लोग एक साथ ऊंजेयर कर देंगे तो सभी यह हमारा बडेंगा थो सभी लोग एक सात्प सभी लोग शेर कर दो आप लोगों की बैतारी के उपर में चोट न्हों कि सभी लोग इसको भाते रहें के जल्दी जल्दी से ओके चलेख न erf में आगे बढ़ते हैं आप लोगों की एक्विनोक्स में आप लोगों को बता दिया कि 21 मार्च और 23rd September को होता है जब पूरे दुनिया में दिन और रात बराबर होते हैं कोई भी पोल सूरज के तरफ में उस दिन जुकावा नहीं होता दक्कन का पठार जो है आप लोगों का अपने पस्चीमी भाग पर कौनसी भौतिक विशेष्टा से जुड़ा हुआ है वैरी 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 इंपोर्टेंट पॉइंट क्यूंकि एंसको दिया हुआ है यह आप लोगों का है फ्रेंड्स ठीक है भारत है मान लीजे यहां पर में है दक्कन का पठार तो दक्कन का आंसर आप लोगों के क्या है आप लोगों का आंसर हो जाएंगा यहां पर में है अपर में itud dys Lak इंट पू सकते हैं तो इसको प्लीज याद रखना एंप लोगों ने साय κα Geor तकन का पधार कौन से आकार का है भी याद रखने है आपने त्राइंगिूलर शेप का है यह अप से पूछा जा सकता है पांगे रिंप शायर का है यहाद हमесीं अम नंदन Bisic daran के इक claw 10 शब्द का के इंपेंड निंग prag panda निंदम्ध इस है एक शब्द का मतलब लेटिन भाशा में होता है सेटल डाउन स्थीर हो जाना सेटल डाउन हो जाना इगनिस का सेडिमेंटम का मेटामॉर्फेस का या लेपीस का यह बहुत ही इंपोर्टन वाला कोश्यन है आप लोगों का ए रहा है अप लोगों को द्यान से समझी अगर मैं बात करोूं आप लोगों से र greater की राक होती आपतीं एक होती हैं आगने चाट्टाने इगनिस्स सबसे पहले बंती है जो अमाग के जम जाने के कारण सेटिमेंटि राक होती जब ऐसे फिर से जमा स्थिर हो जाती है और कायांतरी चट्टान हीट औरैशर के कारण बनती है कि आप लोगों वह याद रखना थिक एला है आपा आपका आगन चट्टाने तो हैं आप तो ने जो है यह बंडिया भोगों कि अगाण होग वाव फैनियिंज लाटिन शवद से बनी है इगेनिस से इखने से अले यह बंहें चाक्त चप्त लोगों हता है इखन ना व सच ध्लेश टंडी जो हर उखना है उसके कारण बने तरह एंचिक्या इखने पफ草साद कि और ग ुर्laceash मतलब है सेडिमेंटम का मतलब होता है कि अपले की सफीर हो जाना क्यूकि इपन िकने वुक्रे तूटते हैं और सेडिमेंन पतिक्स IL Latin शबद, Sedimentum से बना है। जिसका मतलब होता है, स्तीर हो जाना, एक है, अट्ल डाउन हो जाना Metamorphic Rock जो है, यह Greek word से बनी है Metamorphose से इसका मतलब होता है, Metamorphose का मतलब होता है, Form को Change हो जाना चेंज हो जाना, क्योंकि जब हीट और प्रेशर पढ़ता है किसी चट्टान के ओपर में वो अपना रूप और जो अपनी प्रॉपटी से वो बदल लेती है, Metamorph is, Metamorph, ठीक है, आप लोगों से नेक्स्ट पॉइंट के तरफ में बढ़ते आप लोगों से इगनियस रॉप जो है आप लोगों की इगनियस रॉप इगनियस नाम के शब्द से बनी है, जिसका मतलब क्या होता है, फायर, या अगनी, मेरे साथ साथ में रिवाइस करते जाओ, ताकि याद हो जाए, अगर इंट्रिस्व अंतर भेदी इगनियस रॉप है, तो उसका इग्जाम्पल है ग्रेनाइट, अगर एक्स्ट्रिस्व इगनियस रॉप है बहीर भेदी, तो सैंड स्टोन, फीक है लाइब स्टोन, चूना पत्थर, या मिट्टी waiting, यह अपलोगों की स्ेडिमेंट इवल का ग्जाम्पल है, मारबल, जब नाइम इच्टोन के उपर में पत्थर में अप बहुत ज़्यादा प्रेशर डालोंगे, हीक है जब प्रेशर डालोंगे तो व उसका फल जिंदगी के अंदर में देखने के लिए जरूर मिलेगा कि मैं पढ़ा रहूं और बाकी लोगों को देमोटिवेट कर रहें वो लोग को चुप चाप जाके सो सकते थे लेकिन वो क्या कर रहे पता है कि आप लोगों को वो जो है ना जितने भी लोग के कुछ होते हैं जो एकाद दो नमुने जो इधर अधर की लिखते नीदारी या नीदवाली इमोजी अपर चुट्चा जाके सो जाओ बिस्तर बे किसने रोक के रख़े तुमको जो लोग आगे बढ़ेंगा तुम लोगों को बाद में पता चलेंगा जब बच्चा रोएंगा हस्पता ले जाने के लिए पैसे नहीं रहेंगे यहां पर मैं तब भूल ना उसको कि सोया हुआ था कि उस समय में जब रिजल्ट नहीं आएंगा तो अपने पपा को बताना जा कि अप जब बच्चे बड़े होंगे हस्बेंट जो मारेगा मार पीट होती है वहाँ पर में जब कुछ बोला जाता और खुद के पैर पे खड़े नहीं होते तब बताना कि उस समय में नींदा रही थी जब पढ़ा रहे थे तब और बाकी लोगों को भी बोल रहे थे कि नींदा परफिक के बारे में आपको पढ़ा दिया है निम्नलिकितर से कौन सा वाला कथन सही है आप लोगों का यह बताने है आप लोगों ने ठीक है तो यहां पर मैं बोला है कि जो टेम्परेट टाइप यह समझ लो आप लोग यह अगर हमारी पृत्वी है मान लीजिए आप ना इरिवाला झालमीं ह aula रपिक के आर ट्रोपिक अवे मारी में आप लोगों रोग से थीटिउटा यहां नीचे वी तेंपरेट जोन है टेंपरेट टेंपरेट जोन इंपलों का स्थे आप लोगों का स्धूरी southinson ने घंपरेट नहीं जो ए सफ्ञाटओ ना डासा होते है यह कहा जाता है, tropical, जो ट्रशूपी्विकल जोन में, जो पाय जाते, इस वाले जोन में, उनको कहा जाता है आप लोगों का ट्रॉपीकल डेसी-डॉप regardless, ट्रॉपीकल आपके उश्नकटी बंदिया autorSON हीवन, उको मानसूनी वन कहा जाता है क्योंकि केवल मानसून के अंदर में हर्य बर्य रहते 바की समय में पत्ति गिरा देते हैं इसी वजय से उनको मैंसूनी फॉरेश्ट वोलते है यह तो गलत है ए उस भात है यहीवाले पॉद्धे यही रगोनी तो यहां को यहां को है 10 गोने कि अपक्रूपया जाते हैं जितने यहां कि को Z rela onBS अब जाता है 6 इसे में नौर्फया बीर टेम को यहां पालbers पॉरेस्टव को सेयल फॉरेस्टें भीकल केटों गालेश को तेय प्योग deficient संस्य गोने न क स Quindi को सब 그때 Ha work टेखा को और गल्प्रीरि स्टी नॉर्इस्ट लेकर focus comfortably कॉस्श्चरे ुर्च कॉष्छ्ट में काफी सारे पॉइंट इस उनिवार स्टॉट्डीर अफ लोगों करने डींडेट्स वार्यषिक के ना में तो मंद्ध पर्म्राइब के अंदर में सबसे यही वाले पौधे पाए जाते हैं सीजनल चेंज एक्सपरियंगर करते यह बहुत इंपॉटन ओभ शीजनल चेंज जब गर्मी का मौसम आता है तो नंगुपुंगु हो जाते है एक और जब बारिश का मौसम आता है मौसमान सीजाना आता है फिर से हरे भ आप लोगों ने इस कोशन को इस कोशन को देखे आप लोग आप लोगों से बोला गया है कि अलग-अलग प्रकार की resources होते है अलग-अलग प्रकार के resources होते है आप लोगों में ठीक है अलग-अलग पर क्या केवल एक जगा पर पाया जाता है यहार जगा पर पाया जाता है जैसे हवा हवा हर जगा पर पाई जाती है हवा और डिस्ट्रिबुशन के अधर पर वो सरव्यापक हो गई और लूहा सोना चांदी यह आप लोगों का स्थानिक है पेट्रोल कुछ अलग-अलग स्थान पर पाए जाते हर जगा नहीं पाए जाते तो वित्रन के आधार पर उसको सर्वव्यापक और स्थानिक में बाट सकते हैं उनके उद्गम के आधार पर जैव और अजैव में बाट सकते उनको ठी और अगर उनका भंडार कम है तो और नभी करने बोलेंगे कि भाई समाल के खर्च करो नहीं तो खतम हो जाएंगे यहां पर में तो यह याद रखने आप लोगों ने खतम कंटिनुव कीजिए सर्फ पूरा एसेस्टी करना है तो मौसम मंगता जी तो कह रहा हो कि सभी के सभी अगर हम लोग दो एक साथ लाई के शेयर करेंगे तो बिल्कुल मेरे को भी आइनरजी मिलती रहेंगे देडिकि दो घंटे के करीब करीब होता आ यहां पर मैं चाहने के अपे लोग बढर में यहां रहाँ आने की कगार पर हम लोग ठीक है और मैं यहां पर में आप लहाँ अगर हम लोग उसका इस्तिमाल अभी कर रहे है जैसे koila है आपका brick uma उसको हम लिव बाटल है उसका इस्तिमाल भी कर रहेतों एक्चुल होगे आपका उसका development हो चुका इतना ज्यादा कि हम लोग उसको यूज कर पा रहे सारे के सारे points को सभी के सभी लोग ठीक है level of development के आधार पर actual or potential origin के आधार पर biotic abiotic distribution के आधार पर ubiquitous localized और stock के आधार पर renewable non-renewable ठीक है चालो next question की तरह मैं आगे बढ़ते है friends आप लोगों का सूर्य से आने वाली वह उर्जा जिसे पृत्वी रोक लेती है उसको आत्पन कहते है और आत्पन की मात्रा भूमद्य रेखा से दुरूओ की और घटी जाती है तो देखे फ्रेंट्स यहां पर मैं बात करू आप लोगों से स सूरज से जो गर्मी आ रही है और जो गर्मी को पृत्वी ने रोक लिया है उसको इंसोलेशन या आत्पन कहा जाता है आप लोगों का बहुत बार को शनाया इसके ओपर में आत्पन इंसोलेशन सबसे जादा इंसोलेशन या सबसे जादा गर्मी कहा पड़ती है इक्वेट यहां पर में कम गर्मी पड़ती है तो जैसे जैसे लिए फोल के जाओंगे गर्मी कम पढ़ेंगी आप तो सबसे द्यादा आत्पन इंसोलेशन इक्वेटर के पास, धूम अधम क के पास पन अप लोगों का हुट्षो दोनों पॉइंट्स यह नहीं प्ड़िया आप सभी करके बैल आइकन भी जरूर दबा देंगे तो देखें अगर मैं बात करूं यहां पर मैं आप लोगों की इस पर्टिकुलर कोश्चन की तो दोनों के दोनों यहां पर में सही है आप लोगों के आंसर होंगा आप लोगों का ऑप्शन नमबर 73% लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया था आगे बढ़ते हम लोग यहां पर में कौन सी जल संदी आर्क्टिक और प्रशांत महासागर को जोड़ती है पहली बात तो जल संदी का मतलब होता है एक ऐसा पानी का भाग जो बड़े-बड़े दो पानी के भागों को जोड़ता है तो आर्क्टिक सागर ठीक है आर्क्टिक सागर ऊपर में है और प्रशांत महासागर आप लोगों का तो उनको जोड़ने वाला है बेरिंग स्ट्रेट बेरिंग जल नम्रू मध्या यहां आर्क्टिक सागर है और यहां पर में है प्रशांत महासागर आप लोगों का के बाद में जो है फ्रेंट की शेत्रे के बहुत दोर मुसलमा दोनों ही तिब्बत के राज्किये गरंत केसर सागा के स्थानीय रूप को गाते हैं दो कोश्चन यहां पर में क्लियर हो रहे है आप लोगो के दो पॉइंट केसर सागा है अगा का ग्रंथ है लिखो जल्दी से अगर कोश्चन पढ़ा है आप लोगों ने, कोश्चन के अंदर में देखो, कोश्चन में उसका अंसर चुपा है, केसर सागा कहा का गरंथ है, केसर सागा कहा का गरंथ है, तो केसर सागा यह तिबबत का गरंथ है, और इसका एक स्थानिक वर्जन कही और भी पढ़ा जाता है और वो पड़ा जाता है LADDAQ में जहांपर में हिंदू, जहांपर में बॉध्ध और मुस्लिम दोनों ही उसको पड़ते हैं, बॉध्ध और मुस्लिम दोनों ही उसको पड़ते हैं, तो एंसर आप लोगों को जाएंगा Friends, Option No. A ठीक है, LADDAQ, तो Kesar Saga यहां पर में लद्दा के अंदर में केसर सागा का स्थानिय वर्जन पड़ा जाता है यह आप लोगों को यादर नहीं इंपोर्टन पॉइंट इंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं ठीक है चलिए नेक्स्ट कोश्चन के तरफ में आगे बढ़ते हैं आप लोगों के फ् भारत यह है हमारा प्यारा सा भारत ठीक है और यहां पर में है तिब्बत का एरिया जो चाइना ने कभजा करके रखा हुआ है तो बुद्धिजम यहां पर में पहला बड़ा बिहार और उत्तर प्रदेश के अंदर में धीरे धीरे लद्दाक के थुरू होते हुए वो पहला है तो याद रखनें अगर आप लोगों से पूछा जाए कि बुद्धिजम तिब्बत के एलाके में कैसे पूछा तो किसके थुरू पौचा जल्दी बताओ आप लोग जल्दी से कैसे पौचा वहां पर में तो वो पौचा तिब्बत लद्दाक के थुरू पौचा लगताइखोटे और पूंचा वा स्वाना सभी लोग लिखेंगे केसर सागा काया का ग्रंथ है केसर सागा काया ग्रंथ है यह भी लिखें यह लूग यह पीए अल आपको बताना है कि यदि सर्वोच्य न्याले अपने निर्णेओं में संसद द्वारा पारित किसी कानून को मौलीक अधिकारों का उल्लंगन करने के आधार पर निरस्थ कर देता है तो यह प्रक्रिया क्या कहलाएंगी अगर मान लो कि संसद ने कोई कानून पारित किया और कानून को सर्वोच्य न्याले ने सुप्रीम कोट ने रद कर दिया कि यह वाला कानून तो गलत है तो उस कानून को रद कर दिया गया है तो ऐसा कानून ठीक है जो यह प्रक्रिया है जिसमें सुप्रीम कोट ने संसत के कानून को ही निरस्थ कर दिया इसको आप लोग इंदी के अंदर में कभी judicial review को नियाइक पुनर अवलोकन, judicial, जो आपकी judiciary है, जो court है, उसका निरिक्षन कर रहे है कि वो सही कानून बनाया या नहीं बनाया है, ठीक है अगर नहीं बनाया तो उसको उड़ा देंगी, तो यहां पर में judicial review कहा जाता है, संसाद अगर कानून बना कि जिम्मेदारी किस पर है, judiciary के उपर में है, इवन हमारे समीधान में क्या लिखा है, उसका मतलब क्या होगा, final interpretation कौन निकालता है, judiciary निकालती है, तो judiciary जो है, final interpreter है, हमारे समीधान में क्या लिखा है, उसका मतलब क्या निकाला जाएंगा, क्या नहीं निकाला जाएंगा, व हमारे भारत देश के अंदर में आप लोगों ने लिखना है कि हमारे भारत के अंदर में मुख्य रूप से किसको दिया गया है यह यहां पर में आप लोगों का टगे जुडी श्री को नाव फ्रेंड्स पूरुष और महीला कंकाल आवशेशों के अध्यान और उनमें विभेद करने के लिए हमें ध्यान देना चाहिए किस चीज़को देखना चीए आप लोगोंने अगर आपको और मिले हैगा आप लोगों पैचानना कि इसमें से लटका कौन सा था लडकी इस? थी पर लड़का-ळड़की होगी ऐसा कैसे पता च्विड़ मानलोके है दोनों या दोनों लड़किया है या एक लड़का एक लड़की है कैसे पतासलेका बिल्कुल पानी पई ले दाओ मैं कि इफ ठीस लोगत लोग इनर्जी लगा आहरों कि आप लोग अपनी अनर्जी लगा रहे हो यह आप लोगों ने डिसाइड करना है क्या आप लोग अपनी एनरजी लगा रहे हो पूरी की पूरी चालिए तो यह आप लोगों को हो जाएगा फ्रेंड्स जो जुएलरी है उससे पैचानेंगे भाई नहीं जुएलरी तो लड़के लोग भी पहन सकते हैं ऐसा थोड़ी नहीं यह वाली जो हीप सोती यह वाली यह वाली बात यह थोड़ा बड़ा होता है क्योंकि वहां पर उन लोगों को बेबी रखना होता है कि मेरा वाला मत देखना मत थोड़ा बड़ा होता है मेरे से बड़ा होता है इतना ओके तो बोन स्ट्रक्चर से ही पैचान सकते हो आप लो इम्पल सी बात है भाई लोग और उनकी बहनों, ओके तो यह याद रखेंगे आप सभी लोग यह आप लोगों का गलत है और वेपन ऐसा थोड़ी है कि हत्यार दवनाया तो लड़का ही होगा अगर के लड़की भी हो सकती हो डेंजर वाली लड़की तो देखो लड़के लोग पैन सकते हैं आपने लड़का हें यह पैन रहा है आप लोगों के चीज़ याद रखना है frens की बोन स्ट्रक्चर ही एक तरीका है जिससे आप पहचान सकते हो और कोई तरीका नहीं है बोन का structure, हड़्डियों का धाचा क्योंकि लड़कियों को कुलहा होता है pelvic area, hip area वो बड़ा होता है क्योंकि वहाँ बच्चों को रखना होता है उन लोगों को ने जैसे देखे हैं male का इतना है ये याद रखने आप लोगों ने तो फिर तो पैचानी नहीं सकते, लड़का हो चाहे लड़की हो, लड़कas बच्चों में तो पैचानी नहीं सकते . छूहा रे चूलअ कूल्हा जापके कूल्हा है छूहाOOOO आँगे में पहले हम लोग कुश्यन के दरब में बढ़ते हैं निम्ना लिलिपन मत ऊष्छियों कास्त कार में छाबू किसने लिखिए जल्दी बता हिए कंवा स्ट कार काचाबू किसने लिखि ने लिखि है जो मैं आप लोगों को सुनाने वाला था शेर, वह यहां पर में कुब की चीज तरह से है, कि थोड़ा लिखा, ठीक है, और थोड़ा छोड़ दिया, थोड़ा लिखा, और थोड़ा छोड़ दिया, आने जाने वालों के लिए रस्ता छोड़ दिया, थोड़ा लिखा, और चूलह जलता छोड़ दिया ठीक है चलिए लड़किया भी आ गई चूलह भी आ गया और आप लोग समझ जाव यहाँ पर में ठीक है आगे बढ़ते हम लोग यहाँ पर में फ्रेंड्स जल्दी जल्दी से ठीक है अर चाबूक नश खार्शा से घृतिंट कांव कर नुद्ट pode क्तर से तो कास्थ कार का चामट महांडमा जोटिर्वाह तक सब्सक्राइब दोड़ा को क्ना और लट्रम पर आन कांगा थाम मंदीर प्रवेश आंडोलन किस्ने शुरू किया था तो 1927 से ले कर जो है प्रेंड कि जो है 1935 के आपका टीन बार मंदीर प्रवेश आंडोलन शुरू किया था डॉक्टर भीम राव आमबेटकर ने, Dr. Bheem Rahu Ś 008 को है friends, आप लोगों को याद रहखना हैं, मंदिर प्रवेश आंदोलन रहा है, मंदिर प्रवेश आंदोलन, मंदिर प्रवेश आंदोलन, तीन Biology बने चलाया, मंदिर प्रवेश, इनका में मंचस था 1927 में जब इनोंने मंदिर प्रवेश अंदूलन किया कि मंदिरों के कुए से दलितों को पानी भरने दिया जाए या पानी की कमी थी इस वजे से मंदिरों के कुए से पानी भरने दिया जाए नहीं, ठीक है, बेसिकली उनका जो ये मकसद था फ्रेंड यहां पर में इन लोगों का, ठीक है, इनका जो मकसद था बेसिकली वो ये था कि भाई सभी लोगों को बताया जा सके कि देखो, पावर कितना है, कास्ट प्रिजुडाइस का, जो जातिवाधी पुर्वाग रहा है, वो कितना मजबूत है हमारे भारत में, कि एक दलित व्यक्ति मंदिर में से जाके पानी नहीं पी सकता, देखो दुनियावालो, देखो, तीन बार उन्होंने ऐसा अंदोलन चला कि देखो, कितना पावरफुल है, कास्ट प्रिजुडाइस आप लोगों का, ठीक है, यह याद रखेंगे, आप लोग, वाकि बी आर आमबेटकर के बारे में बताओ, तो इनका जनम महार परिवार के अंदर में हुआ था, यह खुद छोटी जाती से बिलॉंग करते थे, औ बच्पन से ही जेला हुआ था इनोंने, इन सारी चीजों को, ठीक है, यह यूए से गए पढ़ने के लिए और 1919 में वापस आ गये, और कास्ट पावर को तोड़ने के लिए उन्होंने अपना काम चालू गर दिया, जिस तरह महासागरों में मिलने पर नदियों की अलग-अल जुए उन्हों की पहचानर समाप्त हो जाती है वैसे ही सारे लोग जब बुधिस्ट, बुधिज़म में मिल जाते है, तो नुकी अपनी पहचान सब ठाम हो जाती है, अपनी पहचांन सब खाम होग जाती है, सब एक हो जाते है, तो Buddhist Post Muhammad Art Kim ch immiguach Allah בר सफ her deci来了 Unterstützung एक हो जाती है मतलब पानी उनका एक हो जाता है वैसे ही सारे अलग-अलग जगह से आओ कोई भी वर्ण हो कोई श्रेणी हो कोई भी परिवार हो त्याक करो आजाओ बुद्ध के अंदर में विलीन हो जाओंगे बुद्धिस टेक्स्ट के अंदर में यह लिखा गया है यह बा को पूरा करना है आप लोगोंने मेहनत करनी है अभी यहां पर में जितने भी लोग है जो देख रहे हैं वह अपने परिवार के लिए मेहनत कर रहे है कल जाके उनके माता-पिता कितना प्राउड फील करेंगे कि मेरा बच्चा जो है जब रात-बर पढ़ाई करने की बात आ आप लोगोंने फ्रेंट्स की हर किसी का जो परिवार होता है वैसे ही यहां पर में तिब्बती बर्मा परिवार हमारे भारत के अंदर में जो नौर्थ इस्टन एरिया है आप लोगों का नौर्थ इस्ट वाला जो एरिया है इधर में यहां की जो भाशाए है वो बर्मा मत यह दो और उतवर स्वकुदए मुआए इन गोगो पूर। यहां की यहां तो यही यहां पर confronting पाकिस्तान की आप रूपर में है टू संधी सिंठ आ सुनख पाकिस्टान चाहरा नहीं हो सकता था अगाल है की यह मौ ठैक्साहिग Volt एक भाशा बज जाती आप लोलों को कि 85 हए एसका संबन्ध तिप्बत बर्मा परिवार से आपका 85 पहसी यह मिधले के अंधर में बोले-जैने वहीं बहसा अप लोगों की यह याद रखनें आप सबी लोगों ने, खासी भाषा, तो आंसर आपको, इसका option number D हो जाएगा, तिबती बर्मा परिवार, बाकि South India में जो भाषा है बोली जाती है, उसको क्या बोला जाते है, पता है कि आप लोगों को, कोई बता सकता है मुझे, कोई एक भी बच्चा, जल्दी से comment करके बता aufenे, कि आप लोग, सभी लोग इसको बना के रखो, share करते हो, जिस जिस group में share कर सकता हो, तीन हजार के उपर रखो आप लोग इसको, मेरी energy डाउन योंगी, मैं आप लोगों को समय रहा हू हम यहां पर में, तीन हजार के उपर करने का तिन हूपर सभी के सभी, जितने लोग जैसे कि तमिल नाडू में रविड भाराइशा परिवार है ऐसाब आप next question आप लोगों का आप लोगों की screen के ओपर में यह रहा जल्दी बताइए इसका answer क्या होगा इस question का answer करेंगे सभी लोग जल्दी जल्दी से particular इस question का answer कीजिए जल्दी जल्दी चलिए एक तालिस्तो के करीब जो लोग है friends इन्हों ने इस session को like भी कर दिया है ऐसे ही आप लोग जो है like का button भी दबाते रहेंगे जल्दी जल्दी से सभी लोग ताकि जादर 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 रीच मिल सके हमारे session को और मुझे भी मज़ा आए और मुझे भी energy मिलती रहे आप लोगों को ठीक है पोल वाले सर टाइम वाइस पोल दीजिए पोल पहले या बाद में जा रहा है टाइम के हिसाप से दीजिए screen पर जब कुशन आ रहा है उसी समय में दीजिए अपर में कि विद्धिया यादो बोरे सर सुनो मेरा बॉइफ्रेंड खो गया आपकी क्लास के अंदर में विद्धिया यादो जी आपका नाम विद्धिया क्यों रखा है आपके घरवालों ने कि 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 रखना चीए था ताकि आप धूर्ण सके उसको कि यहां पर में अगर हम लोग बात करेंगे यहां पर में डैपिट्स बुद्धास प्रेजेंट थू साइन मतलब महायान बुद्धिजम जो बुद्ध धर में आप लोगों का बुद्धिजम यह याद रखने आप लोगों ने बुद्धिजम जो है आपका उसकी दो दो ने पुराना वाला बुधिजम हिनायान इसको पुराना वाना, old बोल सकते और एक है महायान, नैन तендणभी का, new new वाला महायान, new वाला तो friends जो new वाला बुधिज़म है आप लोगों का उसके उनदर में बोधी सत्व का ऑपकीपट है समाज के लिए जो है अपने आपको समर्पित करता है वह अकेले नहीं रहता वह समाज में वर्ल्ड में रहता है बोधिसत्व इसी वज़े से उसको बोधिसत्व कहते तो बोधिसत्व आइसोलेशन में एकांत में जाकर बैठनी जाते कि भाई जैलो यार मेरा हो गया मैंने प्राप्ति उनका हो गया काम फिर भी फ्रेंट्स वो क्या करते दुनिया में रहते हैं दुनिया में रहकर लोगों की सेवा गरते है तो यह वाला तो बिल्कूल गलत आप लोगों का तो जहां-ब दिया उसको काड़ दो बोधिसत्व जो वह समाज में ही रहते हैं वर्ल्ड बनाई जाती थी, तो बुध्द की मुर्थिया बनाइ जाने लगी, C होना चाहिए आंसर में, तो C यहां पर में नहीं दिया है, आपे दोगोगों का D में, D बाले option में C नहीं दिया है, A और D यहां पर में के बाले A और D, पांसर आपको यहां पर में option number C हो जाएंगा, ठीक है, C और D जो है यहां पर में सही आपका, Bodhi Sattva जो है वो वर्ल्ड में रहते थे, obvious सी बात है, simple सा question था, ठीक है, खामा खा, complicated किया आप लोग ने इसको, ठीक है, चालिए, next, जो है friends, आपको याद अखना है, कि जो बुद्ध के प्रेजन्स को, मुर्तियों में न दिखा कर, किसी ना किसी सिंबल में दिखा देना, यह मेरा माइक है, मैं इसको बुद्ध मान लूँ, और मैं अपने ध्यान में मगन हो जाओ यहां पर में, बुद्ध मेरे एक दम सामने है, एक दम मेरे पास, मैं meditation में lean हो गए हूँ, मुर्ति नहीं बनाऊंगा बुद्ध की, अगर मैं हिनायान वाला हूँ, तो मैं मेरे माई को मान लूँगा, मैं बुद्ध है, मेरे पास में एक दम, और मैं बस इनको मान कर बढ़ियासे, ला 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 लोरी दूद की कटोरी दूद में बताशा, बड़ी असे मेडिटेशन करूँ अपना, तो यह हो गया हिनायान वाला, मुर्ती नहीं बनाऊंगा, कुछ चिन्नों के अंदर में बुद्धो को दिखाऊंगा, और अगर एक्चुल में मुर्ती बना ली, और मुर्ती मुर्तिया बनने लगी थी बुद्ध के समय में, महायान के समय में, यह याद रखेंगे आप सब भी लोग, इंपोर्टेंटे एक्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं, नेक्स्ट के तरह में आगे बढ़ते हैं, बोधी सत्व वाला जो कंसेप्ट आप लोग झाल झाल जी चलिए बताइए यहां पर में आप लोगों का इट इस लोकेटेट बाए कारा कोरम रेंज इन साउथ एंड जांसकर माउंटेनी नौर्थ ठीक है इसके दक्षिड में कारा कोरम रेंज है और उत्तर में जांसकर परवत है लद्दाक के लद्दाक है कहा पर में पहली बात तो यह याद रखिये आप लोग ठीक है तो लद्दाक जो है आप लोगों का यहां पर में है इधर साइड में नौर्थ इंडिया के अंदर में लद्दाक आप लोगों का शर्ण कर आप लोग अपने माइंड के अंदर में ए एक चीज़ आप लोग अभी के अभी आप्छै करो सबसे पहली बात क्योंकि यह नाएंगा एक्जाम के अंदर में अर्छा स्पर में है और ज्यास्कर रेंज दक्षीन में है ये ए कारा कोरम लिखो जिखो का दॉया कोर यही पर गलत हो यहाँ पर में की कारा कोरम को दक्षिन में बोला है आप लोगों का गलत एक है जासकर दक्षिन में है कारा कोरम नौर्थ में है तो यह आपका अंसर गएगा क्योंकि आपसे गलत वाला पूछा है बाकी में आप लोगों को यहाँ पर में भी दिखा देता हो य घेंगरी ग्लेशियर हम भहुत ही फेमस ग्लेशियर है हीमानी है या या थिर हीमले आपने आप उसको तो पहुआ हीमखंड बोलसकते हो ग्लेशियर को यह आप लोगों को गेंगरी क् वाफ़ आप लदाके कंधर मिलने वाला है अच्छा, लद्दाख जो है friends, आपको पता होना चीए कि यहां पर में हिमाले का पूरा शेत्र है, तो बाद, यहां पर में क्या है, यहां हिमाले है, पूरा हिमाले, तो बादल जब इधर से आते हैं, इधर साइट से, बादल जब आते हैं, इधर साइट से, तो यही पर बरस आगे जाई नहीं पाते लद्डाक में तो लद्दाक में बहुत कम बारिष होती है बिल्कुल सही बात है में अन्दर में हिमाले कि öğ sap हिमाले की रिष्टी चाया की चीत्र में स्थीथ है इसी वज्या यहां बहुत कम वर्ष मिल्च वर्ष होती है राद कि है और कश्मिर वैली में जोजीला पास के तुरू यह connected है यहां पर मैं यहां पर बस पास पास आपका जोजीला moi यहां देख सकत्य श्रीनगर जोजीला पास से connected है इंप इंपल सी बात सिंपल एकड़न एटम में सिंपल सी बात तो एसे आप लोग कर सकते हो यहां पर में इसको लद्दाग जो बहुत जादा उचाई पर है इसी वज़े से यहां का क्लाइमेट भूट ही थंडा होता है और ड्राय है क्योंकि वहां बारिश नहीं होती जादा यां बें यहां इसी वज़े से यहां बहुत तेले कि वहां पर में चींगेальным का और दीन में जस्टवड़ा स उपर रहता है आप लोगों का टैली यह तोड़ा सा याद खने आप लोगों द्रास, नाम की एक जगह है, द्रास, हमारे इंडिया का सबसे थंड़ा प्लेस, द्रास कहा पर में लोकेटेड है, लिखो सभी लोग, हमारे इंडिया का सबसे थंड़ा प्लेस कौन सा है, हमारे इंडिया का सबसे थंड़ा प्लेस है हमारे इंडिया का सबसे थंड़ा प्लेस द्रास है यह याद रखने है आप लोग ने लद्दाक के अंदर में सबसे थंड़ा यह बहुत ही इंपोर्टेंट एक्जाम के अंदर में आप लोग उसे पूछ सकते हैं प्लीज इसको य पेट तो श्क्रीन पर और। यार। साहत में उएंगा मेरे वो इक वाहा जात हूँ मेरे साहतार हूँ और मैं आपको आपको बजाए दू मैंने आज तक पंदेपर जिंदगें आम। मैं कभी अपने पेट को अबने दूर ने होने दिया, अपने बिलकुल एकदम अपने शरीर से लगा के रखा है, ठीक है, मैं बहुत प्यार करता हूँ मेरे पेट से, अभी कभी मैंने जिन्दगी में अलग नहीं कि अपने पेट से, अपने पेट को, और तुम कह रहो हो यार, पेट बीच में आ रहा करके, बताओ, गुट निर्पेक्ष अंदोलन की पहली शीखर बैठक कहा आयो जीत हुई थी, बहुत ही इंपोर्टन कोश्चन है आप लोगों कहिए, इसको बताने हैं सभी लोगों ने, एक है, दफर्स समिट मीटिंग अफ नॉन अलाइन मूमेंट हेल्ड एट, गुट निर्प गंशतार के साथ मेशन जाये, हमने बोला हम दोनों के साथ में अच्छे से राएंगे, मनलावली भी कराइंगे, दोनों में अच्छे रिष्टे स्थापित करने की भी कोशिश करेंगे, तो हम लोगों ने एक नॉन अलाइन मूमेंट है, हमने और कुछ और देश National Caribbean ह यिन ल यूगोसलाविया के उसके बाद में नसीर सहाब जो है वो इजीप्ट के राष्टरपती थे और पंडित जवाहरलाल नहरू इंडिया के प्रधान मंत्री इन लोगों ने इन तीजो तीन में लोग ने मिलकर जो है दो हमारा भारत भी उसका पार्ट था ये बहुत ही एक बड़ी बात है आफ इसकी पहले मिटिंग तो इन यूगोष सलाविया की अंदर में हुई थी यह याद रहेंगा आप सभी लोगों को बेल ग्रेट के अंदर मे इसके पहले meeting हुई थी.. अब तो चलोama देश ही ख़िम हीता ही.. आप लोगों बॉज एक यह तूट गया। आप भ्युक्ने को शीया भापने.. आप यह जी श्चीच जीच है.. अब तूड गया बिचारा, तो युगोसलाविया के उस समय के राष्ट्रपती टीटो, नसीर साहब एजीप्ट के और नहरू साहब भारत के, इन तीनों ने मिलकर और भी बहुत सारे लोगों को साथ में लेकर आया, और 1961 में बेल ग्रेड नाम की जगा के उपर में उन्होंने गुट निर्पेक सम्मेलन की पहली बैठक आयुजित की थी, ठीके महाजन पर काल के दौरान कई तरह के करवसू ले जाते थे, उनमें से एक कर भाग था, वो भाग की दर क्या थी और वो किस बात के उपर में टैक्स लगाया जाता था, ठीके फ्रेंट्स, आप लोग काफी सारे जो लोग है, जितने भी लोग यहापर में देख रहे हैं, आप लोग यहापर में बहुत अच्छा पढ़ रहे हो, बहुत अच्छा कर रहे हो, बट मैं आप लोगों से एक उमीद और करता हूँ कि आप सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हैं, जहाँ जहाँ Telegram के, हर एक group में, हर एक group में डाल दो, अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैंने, आप लोगों के लिए थोड़ी भी महनत किये, थोड़ा भी मैं आप लोगों के लिए effort कर रहा हूँ, ठीक है, तो आप लोगों, आप लोग, जो है, हर एक group में शेयर जरूर कर देंगे, और जिन्हों ने भी इस सेशन को लाइक नहीं किया, भी तक लोगों लाइक भी ज़रूर करते रहेंगे, ताकि मुझे एनर्जी मिलती रहे, क्योंकि मेरे पास कोश्चन, आप थक जाओंगे, मैं नहीं थकूंगा, अगर आप ने मुझे एनर्जी दे दी, तो मैं नहीं थकने भगवान ने बहुत एनर्जी दिया मेरे अंदर में, कूट-कूट के भरी विए, एक बटा 6 है, यह याद रखना है अप लोगों ने, उत्पात का, खेती के ओपर में, किसानों के ओपर में लगाया जाने वाला टैक्स था, जिसको भाग कहा जाता था, और जितना भी आपन उगाया है, मानलो 60 kg चावल आप लोगों ने उगाया है, तो उसका एक बटा 6, तो 60 kg का एक बटा 6 कितना हो जाएंगा आपका, ठीक है, 10 kg, तो 10 kg आपके ओपर में टैक्स लग जाएगा, यहाँ पर में, तो आपका एक बटा 6 भाग जो है आप लोगों को टैक्स के रूप म उनसे लिया जाता था, टैक्स लिया जाता था, पशुपालकों से लिया जाता था, जो हंटर गैदरर होते थे, उन लोगों से भी टैक्स लिया जाता था, देखिए फ्रेंट, 24 डिसमबर 2021 का कॉश्यन आप लोगों का, बताइए यहाँ पर में वेद समाज, इसी से क्लियर ह था आप कई में पर ज़ाज कर्षड़ अपलों की जलदीसर अपलों कै यहाँ पर भीद समाज, घ्रीश जो किसे अनटे लिदीगश कहान से रिलेटेड है ए वेद समाज important difference याद रखने आप लोगोंने मदरास से related है दक्षिन भारत से related है वेद समाज आप लोगों का तो एक ही जोड़ी दो के साथ लगनी वाली है आप लोगों की तो यहाँ यह answer नहीं हो सकता और यह answer नहीं हो सकता option elimination की ninja technique option elimination करो आप लोग जो है यहाँ पर में okay तो A और D तो आपका eliminate हो यहाँ पर में प्रार्थना समाज जो है friends आप लोगों को याद अदर में था प्रार्थना समाज जो जाती वयवस्ता है उसके खिलाफ प्रार्थना समाज Bombay महाराष्टर के इलाके के अंदर में तो B की जोड़ी तीन के साथ लगनी है आप लोगों की तो B की जोड़ी यहाँ वन के साथ लगी है तो B की जोड़ी तीन के साथ लगनी है आपकी A की जोड़ी जो है वो दो के साथ लगनी है आप लोगों की और सिंग सभा लाहुर मैं बतातों सिंग सभा लाहुर क्यों है भाई क्यों है सिंग सभा लाहुर सिंग सभा के बारे मैं आपको बतातों मैं सिंग सभा जिन भी बच्चों ने टीचिंग परिशा पे मेरा लेक्चर देखा कि अम्रित अम्रित सर में चीक है अम्रित सर के अंदर में ओके और जो सेकंड टाइम आयो जुद रहता वह पुक्मान्सकू नी और ये याद है आप लोगों कमार्विद के निद्ध का शुत हैं सभी लोग जल्दी जल्दी से देखते कितने लोग इसका आंसर कर पाते हैं जल्दी जल्दी से इसका आंसर कीजिए आप सभी लोग सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हैं सभी लोग इस कोश्यन का आंसर करेंगे सभी लोग तो देखिए अगर हम लोग बात करेंगे friends, ब्रामो समाज की, यंग बंगाल अंदोलन ठीक है, उसके बाद में friends, अगर मैं बात करूँ आप लोगों से रामकृष्ण मिशन की, उसके बाद मैं बात करेंगे हम लोग यहाँ पर में अलीगड अंदोलन की तो देखिए, अगर मैं ब्रामो समाज की बात करूँ friends, आप लोगों का, तो इसके संस्थापकते राजा राम मोहन रोय, लेकिन राजा राम मोहन रोय तो दिया ही नहीं अप्शन में, लेकिन केशब चंदर सेन वो भी तो इससे जुड़े हुए थे ब्रामो समाज से ब्रामो समाज से वो भी तो इसके एक मेंबर थे मेंबर थे न, मेंबर केशब चंदर सेन किसके मेंबर थे, ब्रामो समाज के मेंबर थे, इसी वज़े से एक ही जोड़ी तो आपके चार के साथ लगनी है ओके, यंग बंगाल थो लरन सभी लोग मेरे साथ साथ में लिखेंगे यंग बंगाल थो लरन Henry Louis Vivien de falseo मैं चाहता हूं कि यह यह पॉइंट हर कोई लिखे, you are बंगाल थोरन, Henry Louis Vivien de falseo, चाहे डिरेजू लिखदो यूवा बंगाल आंदोलन क्योंकि यह आप लोगों का गोध लिया हुआ कोशन एक्जामिनर का और आप लोगों ने यह याद रखना है कि यह पॉइंट आप लोगों का कई सारे एक्जाम्स के अंदर में पूछा जा चुका है रामकृष्ण मिशन जो है फ्रेंड सौमी विवेकानन जी ने स्टार्ट किया था यह भी याद रखना है सौमी विवेकानन जी ने रामकृष्ण मिशन ठीक है और अलीगड़ आंदोलन आपका सरसयद एहमत खान ने तो आपका A की जोड़ी चार के साथ लगनी है और A की जोड़ी 4 के साथ में केवल एक ही जगह पे लगी है यंग बंगाल आंडोलन हैंडि लूई वी बी बी जोड़ी 3 के साथ में एक ही जगह पे लगी है बस нач के साथ में, C की जोड़ी 1 के साथ में केवल एक ही जगह पे लगी है, और D की जोड़ी 2 के साथ में, अलीगड अन्डोलन्जोर सरसेयद एहमत खान ने चलाया था, तो इस तरीके से भी आप लोग इस को शॉल कर सकते थे, चलिए, चलिए, 4400 के करीब लोगों ने यहाँ पर मैं इस सेशन को लाइक कर दिया है, मुझे बहुत खुशी है कि जितने भी बच्चे देख रहे हैं, वो बहुत अच्छे से आपका रिस्पॉंस भी कर रहे हैं, एक बार ऐसे ही अगर आप लोगों आपने दोस्तों के साथ में जहांज हां भी कर रहे हों, तो मुझे ऐसे ही आप लोगों के लिए मjatीए आपशपॉंस के लिए ईफर्स लेता रहो, ठीक है? स्तूलिए, जो क्या होता है आप लोगों का थीक है तो अगर हम लोग बात करेंगे friends की workers जिनको uniform कि पहन के आना पड़ता है तो casual wear पहन के आना पड़ता है उन लोगों को casual employment बोलते है अकास्मिक रोजगार मजदूरों को अपनी इच्छा के अनुरूप काम पर आना है भाई आना है नहीं आना है भाई चलो सर आज नीमनोरा कल आएंगे काम के उपर में वैसा वाला होता है वरकर सार कॉल टू वर्क ओनली वेन एंप्लॉयम नीड देम यह वाला पॉइंट है आपका कैजूल एंप्ल इंपोर्टन वाला पॉइंट है जो आप लोगों याद रखना है आकास्मी करोजगार के अंदर में तो आकास्मी करोजगार के अंदर में केवल न्यूकती करता के दौरा तभी बुलाया जाता जब उनकी जरूरत होती अधर्वाइस उन लोगों को जॉब पर नहीं बुला जाती है पाज बजे चाय बेशने जाती है मतलब वर्किंग बुमेन है फिर साथ बजे कुए पर पानी लेने जाती है घर वापिस आकर खाना बनाती है कि कपड़े धोती है घर की साफसफाई करती है फिर बाजार जाती है चाय की दुकान के लिए अगले दिन के लिए सामान लेखे तरह करके एक मैंने आप लोगों से बाइब बताया भी था कि दिन का आधा रास्ता तै करती है रात फिर भी दिन सुनता नहीं उसके मन की रात उसके मन की बात कि कवीता जो है काम पे जा रही है और घर का में ने उसके उपर में और जो एक पुरूश्वादी समाज है में कहता है कि पूरुष इस्ट्रेस्ट है आगे है वंश उसी से बढ़ेगा लेकिन हम महिला को नहीं देखते हैं यहां पर बच्चे समहाल रही है काम कर रही है और साफसफाई कर रही है, ध्यान रख रही है सब का, डबल बर्डन है उसके उपर में, दोहरा बोज है उसके उपर में, कवीता के उपर में, इस एक्जांपल के हो, यह याद रखने हैं आप लोगों ने, डबल बर्डन, जब डबल लोड होता है, और स्पेशली महिलाओं के उपर में, यह बोज आपको देखने के लिए मिलता है, तो इस कोशन के अंदर में, महिला, जो है, आपकी कवीता है, उसके उपर में डबल बर्डन है आप लोगों का, देखे, ग्रास लेंड जो फाउंड होते है, मिड लेटिटूडन जून के अंदर में, छोटी-छोटी घास होती है, उसके अंदर में उनको क्या कहा जाता है, इंपल सी बात है, यार, यह मिड लेटिटूड का मतलब ही क्या होता है, अधिक है anni comment Merc Gaming 2 का मतलब क्या होता है huh कि वहाँ रमीड लेटीटीटीड का मतलब क्या होता है ध्यान से समझना चीक अगर मैंबात करू में आप लोगों से difference यहां पर में यहां पर में आप लोगों का यह आप लोगों का lower latitudes, ठीक है, lower, क्योंकि zero के पास में है न, और सबसे उपर में है, यहाँ पर में 90 डिग्री नॉर्थ, और यहाँ है 90 डिग्री साउथ, 90 डिग्री साउथ, तो उसके जो बीच वाला area है यहाँ पर में आप लोगों का, यह वाला area, इसको बोला जाता है mid latitude, इस इसको आप लोग, shitoshna zone भी बोलते हो, temperate zone भी बोला जाता हे, temperate- अरे यार, okay, mid latitude, इसको temperate zone, समझ गाई न, आप लोगों veuxlungen है उसको temperate zone भी, temperate- और हींदी में it said shitoshna zone, shitoshna okay shitoshna zone, sitoshna iron 혹, shitoshna section, जो बोलते हो आप लोग उसको, तो temperate grassland जो है आप लोगों का अंसर हो जाएगा temperate, mid-latitude, madhyaakshansh की छोटी छोटी घास जोती उसको sitoshna घास के मैदान बोला जाता है sitoshna घास के मैदान okay, simple सा अंसर था sitoshna घास के मैदान इसका अंसर हो जाएगा यहाँ पर में, चालिए next question के तरफ में हम लोग आगे बढ़ते है friends यहाँ पर में आप लोग देख सकते हो, यह इस इलाके के अंदर की बात हो रही है, basically यहाँ पर में इस इलाके की इरिया की बात हो रही है अच्छा, निम्नलिकित घास भूमियों में से कौनसी अमेरिकी मूल निवासियों का निवास थल है कौनसी वाली घास भूमिय है, जो अमेरिका में, अमेरिका की मूल निवासियों का स्थान है पहली बात तो steppi जो है, यह मद्धे एशिया में पाई जाती है Middle Asia में, ठीक है यहाँ पर में Middle Asia के अंदर में, अफ्रीका के अंदर में और जो प्रेरीज है आप लोगों का यह पाया जाता है नॉर्थ अमेरिका में, नौर्थ अमेरिका के अंदर में, और जो मूल निवासि थे अमेरिका के, वो नौर्थ dopamine के नर्थ अमेरिका में जिनको Red Indian भी बोलते थे तो मूल लिवासी, Native Americans, मूल लिवासियों का घर जो है वो आप लोगों को कहा पर में मिलेगा, ठीके प्रेरीज जो है आप लोगों का वहापर में, प्रेरीज नौर्थ अमेरिका के अंदर में, आपको याद रखना है कि प्रेरीज जो है ये आप लोगों के शितोषन घास के म इसको याद रखना है, यह बहुत इंपॉर्टन है, इसको याद रखना है यह बहुत इंपाइन्ट है, इसको याद रखना है ये वाला पॉंट है, ट्रॉपिकल ग्रास लेंड के एक्जाम्पल, East Africa जो है अप लोगों का, East Africa यह याद रखने है के आप सभी लोग, उशने कटीबंदिय घास के मैदान है जो आप लोगों के ट्रॉपिकल जोन के पास में पाए जाते हैं वही अर्जेंटिना का पंपास, नौर्थ अमेरिका का प्रेरी, पाउत अफरीका का वेल्ड, सेंट्रल एशिया, मिडल एशिया का स्टेपी और ऑस्ट्रेलिया का डाउन यह सब आपके शीतोषन घास के मैदान है, और अभी मैंने आप लोगों को बताया कि शीतोषन घास के मैदान को क्या कहा जाता है, मिड लेटिट्यूड, मिड लेटिट्यूड, मिड लेटिट्यूड ग्रास लेंड भी बोलते है, तो मिड लेटिट्यूड बोला जाए आप लोग इसको याद रख सकते थे next question के तरब में हम लोग आगे बढ़ते हैं आप लोगों के आपको बताना है वायुदाब के संबंद में निमनल इत्म से कौन सा कथन सही है वायुदाब air pressure air pressure के बारे में अगर मैं बात करूँ आप लोगों से तो air pressure जो है friends हमारा समुद्र स्तर के उपर में air pressure सबसे जादा होता है हवाय हा सबसे जादा होती है बतलब जमीन के उपर में जमीन पर air pressure air pressure सबसे जादा होती है तो air pressure भी सबसे जादा होगा जैसे जैसे आप उचाई पर जाते हो वैसे वैसे आपका air pressure air pressure क्या होता है वो डाउन-डाउन होता जाता है air pressure down होता जाता है भावा कदब आओ air pressure is lowest at sea level गलत है air pressure decreases with height यह सही आपका कि air pressure decrease होता है in areas having high temperature the air is cold किसने बनाया है यह question air pressure जहाँ high temperature हो और थंडी हो होंगी क्या और कौन है यह बच्चा जिसने सी नंसर लगाया कोई है केहा चार परतिषद लोगे जोने ने तीन आंसर लगाया भी है वाह मेरे शेरो वाह इसे चार परतिषद लोगों ने यह तो उसे भी ज्यादा लिंग लें यह 10 प्रतिशत लोगों को 6 और 4 प्रतिशत यह 10 प्रतिशत लोगों को जो है न यहां पर में 21 तोपो की सलामी ओप्शन दो ही थे आप लोगों के बस यह तो यह तो लॉजिकल कोश्चन था बिल्कुल एक दम सिंपल सा ठीक है यह याद रखने हैं आप लोगों के आप लोगों का ज़ो होजाएंगा आपका ऑप्शन नॉबर 2 प्रेशर जो है समूदृ स्टर क्योंकि समूदृ स्टर से ही हम उच्छाई मापते हैं न झाणकर उच्छाई कहां से मापते हहलों यह द्थान जीरो मानते है और जैसे जैसा समुधर स्तर से जितनी जितनी ऊचाही बढ़ती उतना उचा माना जाता है क्योंकि लगबस रहा कि समुधर स्तर पुरु दुनिया में समान एल तो समुधर स्थ Size जितना जितना जाधा आप उपर जाओंगे टेक्स आप लोगया जाओंगे आपमान में परिवर्तन के कारण, मौसम में परिवर्तन के कारण जो है, क्या होता है, चटाने तूटती है, इसको आप लोग वेदरिंग कहते हो, जिससे चटाने तूटने लगती है आप लोगों की इस तरीके से, बारिश की मार, आपमान में परिवर्तन, इन सारी चीज़ों के कारण चट्टाने तूटती है अपक्षय कहा जाता है हिंदी में उसको एक बर शेयर कर दो यार सभी लोग जल्दी जल्दी से और पैता लिस्तों से जादा लाइक हो चुके है तो अगर पाच हजार लाइक भी हापर में हो गया तो कम से कम लगेंगा कि चलो यार कुछ तो था कि आप लोग बच्चे लोग जो है वह रिस्पॉंस यहां पर में दे रहे हैं जल्दी जल्दी से लाइक भी गते रहेंगे और जिन लोगोंने टीचिंग परिशा चैनल को सब्सक्राइब ने कि हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे टीचिंग परीशा एप और इंसारी चीज़ों के कारण तूटने जो लगती है चट्टाने उसको अपक्षय कहा जाता है वेधरिंग कहते हम लोग इसको अब देखे रिझमे कोgreg 26不錯 गोग अब सब्सक्राइब नुखल लोग दे है तक है वगल यहां पर में और यहां बनाद राजे की थी तो कौन वाला पॉइंट को में करक्क्ली matched है क्योंकि यह question बहुत important है मुगल सल्तनत के कमजोर होने के बाद में जो अवध है आप लोगों का ठीक है क्या शुजाउद दौला ने उसकी स्थापना की थी हैदराबाद की था उन्होंने की शिशम निज्दमल्मुल्क असफ जहान की ती ये बिलगुल सही आप लोगों का दूसर वाला बंगाल की श्थापना मुर्षिद कुली खानने की everyone ब बहुत ज्यादा इंपोर्टन मार कर जो आप आप लोगों से भी के स्ब्रेंड कि स्थापना मृषिध कुली खान ने की थी बट आवद की स्थापना किस ने की temple तुझा उदौला ने नहीं कैंच लूट आटाइग थी थी साड़त राधत किerson ah प्रीज इसको थोड़ा सा याद रखने आप लोगों ने अवद की स्थापना साधत खानने की थी बंगाल की स्थापना मुर्शित कुली खानने की थी अलग राज्य बना लिया था है था है इन तीनों में कॉमन क्या है यह तीनों ही जो है वह मुगल मुगल सल्तनत के लिए काम करते थे पहले मुगल सल्तनत के लिए काम करते थे और मुगलों से अलग होकर ही इनोंने जो है क्या किया था यह राज्यों की स्थापना की यह याद रखना आप लोगों ने तो मुगल सल्तनत के लिए काम करते थे तीनों के तीनों हाय मंसबदार थ अशब जहां 70000 inference चाहत रांक हुटा Baptist गॉट अधनि जी जादा रैंक, जितना जादा नंबर उतनी बड़ी आपकी रैंक उतनी जब प्जिशन प्याफ की तो तीनों के टीनों इनकंच बड़ी उप्यां पर पहरuster वहा ऐसे ही हम लोग जो और भी बहुत सारे सेसिंव सीहा पर में चंटक्ट कर सके और मैं आप लोगों को एनरजी के साथ पढ़ा सको देखिए यहां पर में बताना है आप लोगों ने कौन से वाले वनस्पति के बारे में बात हो रही है यह बहुत दीजिए यहां पर में कोई बात नहीं यार डीडर कर लेंगे सब कुछ कर लेंगे सब कर लेंगे बस बढ़ आप पढ़ लो अच्छे से आप लोगों के काम की चीज है ठीक है कर लो मैं मेरी आवास से लग रहा हूंगा ठके लेकिन मैं अपने पूरी एनरजी को पूरा जितनी अंदर से अंदुरूनी एनरजी है न पूरी निकाल सकता हूं मैं अभी भी तो यह वनस्पति उत इस reflect 10 अदेट विलांडशी के बीच मैं यहां पर मैं पाई जाती है पचास से 70 अधिर के बीच मैं पाई जाती है वह भी उत्तर में केवल इस टेगा के नाम से भी जाना जाता है तो शंकू धारी न की बात हो रही है कि वहां ठंड़ा इलाका होता है तो इस प्रकार के शंक शंकुधारी 1 वहां पर में पाया जाते बेसिकली आपके शंकुधारी 1 तो केवल 50-70 डिग्री नॉर्थ लेटिटिटूड और टैगा के नाम से भी जाना जाता है तो इसको थोड़ा सा देख लो आप लोग यहां पर में ठीक है ऊप लोगों के वह ऐसे कोनिकल शेप के दिखते है को जइंगल बेली दिखले नवाला जो इस तरीके दिखते आप लोगों के और यहां के फोरेश्ट होते हैं वह soft Grain यहां पर में पाए जाते हैं, soft वाले, soft evergreen trees, कहां पाए जाते हैं, तो कोनी फेरस forest है, आप लोगों का या दखना है, हिमाले में तो ऐसे वाले बहुत पौधे देखने के लिए मिलेंगा आपको, तो टैगा और कोनी फेरस forest एक ही बात है, टैगा और कोनी फेरस, 50 से 70 डिगरी कि डाउनसाइड के अंदर में है, है ना, तो आस्ट्रेलिया में इसको हम डाउन कहते है, वैसे तो मैं आपको पुरे के पूरे ही बता सकता हो, यहां पर मैं, पमपास जो है यह अर्जेंटीना के अंदर में कहा जाता है, याद रखो आप सभी लोग अर्जेंटीना के तीन हो जाएगा यह कोशन इस तरीके से आएगा आप लोगों के अंदर में कोशन यह याद रखना है आप सभी लोगोंने चालिए निम्नलिखित में से आम्रुदा संरक्षंड की विधी कौनसी है ठीक है मुरुदा संरक्षंड Soil को conserve करने की, मिट्टी को बचा के रखने की, मल्च, मल्चिंग, पल्वार, शेल बांध, रॉक डैम, कंटोर बेरियर, तो आंसर क्या हो जाएंगा आप लोगों का यहां पर में, तो D, आंसर है, देखिए, मल्चिंग का मतलब क्या होता है, मल्चिंग का मतलब होता है, इस तरीके से सूखी घास को डाल देना, ठीकि और गानिक मेटर जो होता है, इस ट्रॉव अगिर उसको डाल देना इसा उपर में, ताकि जो है, रेन के कारण, जो है, मिट्टी का, मिट्टी बहना जाए, प्लस मिट्टी के अंदर में जो पानी है, वो जमर है, ऐसा धूप पढ़ने के कारण, पानी एवैपुरेट ना हो जाए, तो सौइल का मॉइस्चर उड़ना जाए, तो सौइल मॉइस्चर को बचाने के लिए, और मिट्टी पानी के साथ बहना जाए, उसको बचाने के लिए, मल्चिं की जाती है, मतलब कि उसके ओपर में सूखी घासपुष दाल देना, मल्च बनाना, ठीक है, पलवार भी इसको बोलते हैं आप लोग, तो पलवार बोला जाता है, मल्चिंग, मिट्टी को बचाने, कंटोर फार्मिंग का मतलब होता है, इस तरीके से आप लोग देख रहो ना, कंटोर फार्मिंग, एक धाल के ओपर में, रेखा के अंदर में जूताई की जाती है, ताकि जो जल है, वो आप लोगों का जल के लिए औरोधक बन सके, ऐसा ना हो कि पूरा पानी जो है, ऐसा जाए, पानी ऐसा धीरे-धीरे, ऐसा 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 घूम फिर के जाए, पानी आराम से, घूम फिर के जाए आप लोगों का, तो एक सीधी धलान रहेंगे न तो पानी बहुत तेजी से जाएगा फटाक से बहा के लेकर जाएगा लेकिन अगर मान लीजिए आप लोगों ने इस तरीके से उसके लिए पानी को जाने के लिए ऐसा घुमा फिरा के बेजा पानी को तो वो अराम-अराम से जो है आपकी मिट बहा के लेकर चला जाएगा टेरेस फार्मिंग एक तरीका आप लोगों का मिट्टी को बचाने का यहां पर में आप लोग दिखिए यहां इस कोशन में मल्चिंग मिट्टी के ऊपर में खार पत्वार डाल दो रॉक डैम मतलब पानी की गति को कम कर दो पत्थर के बांध बना कर छोटे-छोटे से कंटोर फार्मिंग कंटोर बेरियर बना दो मतलब ऐसा आड़े तेड़े ऐसा ऐसा करो ताकि पानी कंफ्यू के लिए, बचाने के लिए, लोगने के लिए, ऑफ लोगने के लिए, पानी को रोकने के लिए, प्रिवेंटिंग गली जैंस फर्दर डाल लॉस, चैकिंग विंड मॉनमेंट तु प्रोटेक्ट सॉइल कवर, देखो शेल्टर बेल्ट, रक्षक मेखलाय, यह कोशन बहुत है बहुत ज्यादा important तो जो रक्षक मेखलाय होती है आप लोगों की यह क्या करती है फ्रेंट यह याद रखने है आप लोगोंने जो हवाय चल रही होती है जोर-जोर से हवाय चले जैसे हवाय सनन तो आप अपर लगा दोगे ठीक है पेड लगा दोग red लगा-दो तो आप लग जो पेड Alluk to gall homeboys की गति की रोक्थाम हो जाएंगी जिससे के present joha kya करते हो पेड लगा-देते हो ohio cycling अंदर में do you call अब ड्रीन जाहां सूखे रिलाके होटे वहाँ पर मैं तो इन दोनों तरह के इलाकों में कोस्टल रीजन में और ड्राय रीजन के अंदर में आप लोग हवा की गति को रोकने के लिए उसको कम करने के लिए आप लोग शेल्टर बेल्ट का रक्षक मेखलाई का इस्तमाल करते हो इस कोशन को फिर से देखो आप लोग क्योंकि काफी इस पार एक्जाम के अंदर में आ चुका है आप लोगों का इक है सबी लोग देखिए यहां पर में जल्दी जल्दी से इस कोशन को मुझे उमीद है फ्रेंड्स की जी जी जोती जल्दी से खाना भी खा लेंगे लेकिन अभी कोई नी अभी जो है फिलाल में तो मेरे को अगर आपको लग रहा है कि मैं अपनी अनरजी दे रहूँ तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग भी इस सेशन को जहां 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 शेयर कर सकते हो वहां वहां पर में ज़रूर कीजिए एक भी ऐसा कोई ग्रूप नी बचना चाहिए आप लोगों का कोई एक सिंचाई कि शेत्र में उपयोगी होंगी ड्रिप इरिगेशन टिप बरसा पानी पानी ने आग लगाई ठीक है तो टिप बरसा पानी पानी ने आग लगाई कि 2000 से यहां पर में कम नहीं होना चाहिए आप लोगों की जिम्मेदारी है फ्रेंड मैं अपने दरब से एफर्ट दे रहा हूँ आप लोग किस तरीके से इसकी इसकी हिफाज़त करते हो रक्षा करते हो यह आप लोगों के उपर में है जो लोग बात में भी देख रहे हैं लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि जहां जहां भी शेयर कर सकते हो लोग शेयर जरूर करोंगे आप लोग क्योंकि मेरी पुरी टीम जो है वो आफिस के अंदर में बैठी हुए पीछे से जो काम है उन लोगों का पूरा काम पीछे से समाल रही है तो उन लोगों के लिए भी ये जरूरी है कि उनको भी मोटिवेशन यहां से मिलता रहे तो पूरी टीम काम करें अकेला मैं नहीं हूँ तरह तीम है तो definativing के जी है आफ लोगए का जुडॉल इरिया होता है जहां ज़ाए के लिए आप लोगेBARotta करने के लिए आप लोगे क्ँछा इंदर में क्या होता है तरीका है पानी läuft करने का लिक टिप टिप करके पानी यहां पर में छोड़ते जाओ, टिप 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 टि पुस्तके किसको कहा जाता है, तो देखिए, वैदिक पीरियड जो होता है आप लोगों का वो दो पार्ट में डिवाइडेड है, वैदिक पीरियड आपका, वैदिक, एक है आप लोगों का, अरे आजा, वैदिक, ठीक है, अर्ली वैदिक पीरियड, अर्ली मतलब प्रारंभि केवल और वही अगर मैं आप लोगों से बात करूँ आपका लेटर वैदिक पीरियड लेटर वैदिक पीरियड लेटर वैदिक वाला पीरियड ठीक है उत्तर वैदिक काल उसके अंदर में रिगवेद को छोड़ कर रिगवेद को छोड़ बाकी जितनी भी रशना हुई सबको लेटर वैदिक कहा जाता है तो आपको याद दखने है अरली वैदिक जो शुरुवाती वैदिक काल तो इसमें केवल और केवल रिगवेद की रशना हुई बाकी इनको छोड़कर साम वेद, यजूर वेद, आप लोगों के वन को छोड़कर इतने भी आप लोगों के सारे यह आपके उत्तरवैदिक काल के है उत्तरवैदिक पिरियेट की पुस्तक इनको कहा जाता है ठीक है चलिए 47,000 47,000 47,000 लाइक से करीब आप लोगों ने पहुचा दिया है आप सभी लोगों का बहुत-बहुत श किस काल को प्राचीन भारत का स्वर्ण काल कहा जाता है यह बताएंगे आप लोग सभी लोग जल्दी से और कमेंड के अंदर में आंसर करते रहेंगे सभी के सभी सभी लोगों का कमेंड में आंसर चाहिए मुझे कि आप लोगों को लेक्चर कैसा लगा और क्या आप लोग जो है, ऐसे ही और भी lectures चाहते हो, सभी के सभी जो है answers करते रहेंगे, तभी मुझे पता चलेगा कि जी हाँ, जो मेरी मेहनत है, वो रंग ला रही है, ठीक है, बताइए जल्दी जल्दी से, जी, तो सवर्ण काल किसको कहा जाता है, यह आप लोगों को याद रखना है, गोल्डन एज यह सवर्ण काल किसको कहा जाता है, तो गुपता काल को कहा जाता है, यह यूपी की एक्जाम के अंदर में भी आ चुका है, तो प्राचिन भारत का सवर्ण काल इसको क्यों कहा जाता तो सारी चीजों में development हुआ तो ऐसे शेत्र में जिसमें जब आपका इतना सारा development हो रहा है तो obviously बात है friends कि जब इतना development हो रहा है इतना development हो रहा है तो उसको सुर्ण यूग क्यों न कहा जाए अच्छे इसको शास्त्रिय यूग क्लासिकल एज भी बोल सकते हैं NCIT में दिया हु चलिए जल्दी जल्दी से next question के तरब में आगे बढ़ता हो friends आप लोगों को बताना है यह question मैंने करवाया हुआ आप लोगों को लेकिन यह अपने आप में एक नंबर के लिए बहुत ही यह दो चीज़ विल्लन वगाई और ब्रह्म देर विल्लन वगाई जो है यह सबसे जाधा important है मैं option eliminate नहीं करना चाहता इस बार इस question के अंदर में मैं चाहता हूँ कि आप लोग विल्लन वगाई का लगा के बता है मुझे विल्लन वगाई जो है friends यहां पर में आप लोगों दिया जाता था ठीक है तो नॉन ब्रह्मन लोगों को दान में दी जाने वाली भूमी को विल्लन वगाई कहते थे आप लोग ब्रह्म दे जो है यह ब्रह्मन लोगों को दान में दी जाती थी भूमी तो सभी लोग विल्लन वगाई सभी लोग लिखेंगे हर एक बच्चा ल इंदर में 3.1.2022 की एक्जाम में आया हुआ है, आप लोग यहां से आंसर लगा सकते हैं, अपने मरजी से जल्दी से आप लोग कराईए है हापर में, जल्दी से आप लोग देखिए और आप अंसर बताईए क्या होगा, ताकि आपको याद हो जाए हापर में, ठीके, बहुत लोगों को याद रखना है, यह किस ने लिखा कि रजिया अपने भाईयों से अधिक योग्य थी, तता सक्षम थी, ठीक है, तो किस ने लिखा कि रजिया अपने भाईयों से अधिक योग्य और सक्षम थी, तो अपने भाईयों से जादा सक्षम थी, रजिया, रजिया जो ह ने काबिल नहीं थे, तो किस ने कहा कि रजिया अपने बाकी भाईयों की तुल्ल में जादा काबिल थी, तो ये मिन्हाज-e-सिराज ने कहा है, मिन्हाज-e-सिराज ने एक बुक लिखी है, जिसका नाम है तबाकत-e-naसीरी, तबाकत-e-naसीरी, ये याद रखना है आप इनोंने हिंदुस्तान शब्द का इस्तेमाल किया था, इधर वाले इलाकों के लिए, पंजाब, हरियाना और गंगा-यमुना का दोआब, पंजाब, हरियाना और गंगा-यमुना का दोआब, जो इलाका है आप लोगों का, उसके लिए इनोंने जो है वो हिंदुस्तान शब् उसने नालंदा विशुविद्याले और विक्रम्शिल विशुविद्याले चिसमाज में नियुआ की लिकिन एक स्ट송 का साशन, एक महिला का साशन, ऐसे समाज में जिसमें भागवान ने ही पुरुशोयों को उपर रखा है, महिलाओ को नीचे रखा है, उसके खिलाफ जाता है, तो तबाकते नासिरी के अंदर में ही, आपको समझ में आ जाता है, कि उस समय के जो लेखक थे, वो लोग लिंग भेद में विश्वास रखते थे, लिंग भेद, उनका मानना था कि भाई, पुरुष सिराज ने इनके लिए कहा, कि भाई, यह अपने सारे भाईयों से जाधा काबिल है, लेकिन, एक रानी का साशन भगवान के द्वारा बनाये गए, एक सोशल ओर को ब्रेक करता है, 1236 के अंदर में रजिया जो है, सुल्ताना बनी, और 1240 तक वो राशाशन किया, उसने, 1236 से 1240 तक क्योंकि NCID के अंदर में दिया हुआ है, ठीक है, 1236 से 1240 तक, ठीक है, चलिए, निए, दानिश्च सर की जैनी, अकेले दानिश्च सर तो एक निमित मातते है, आप लोगों की भी जै क्योंकि आप लोगों के वज़े से हीमत मिल रही है मुझे, पुरी की पुरी, जितन आप लोग कीजिये, अच्छे से मेहनत, अच्छा, रजिया सुल्तान के आपको बेटी जाहती थी, रजिया सुल्तान हमेशा अपन आपको बेटी दिखाती थी, जैसे जंर्ली क्या होता है, कि तुम मेरी बेटी नहीं मेरा बेटा हो ऐसा बोला जाता 입니다, लेकिन रजिया तो यार एक लास्ट बर अच्छे से जल्दी से शेयर मार दो यहांपर में सभी के सभी लोग एक साथ जितने जग़ा पर शेयर मार सकते जल्दी से बार दो एक बर एक लिए और सभी लोग ने प्रोवाइड करूंगा तो जितने भी लोग है वो सारे के सारे तीचिंग परिश्या दानिशेख टेलिग्राम ग्रूप पे और टीचिंग परिश्या टेलिग्राम ग्रूप जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ होगा उसके आपर में आप लोग जूड सकते हो टीचिंग परिश्या टेलिग्राम ग्रूप और दानिशेख टेलिग्राम ग्रूप दोनों के ऊपर में आप लोग जोड़ जाए वहां पर में पीडिएप डाल दूंग आप लोगों के लिए तो दॉर्टर अफ सुल्तानि तुद्मिश इसने बोला आपने आपको लेकिन र अधिला हू और रुद्रमा देवी ने अपने आपको पूरुष की तरह दिखाया तो रजिया ने अपने आपको पूरुष की तरह दिखाया क्या नहीं यह याद रखने आप लोगों उसने अपने आपको पूरुष की तरह नहीं दिखाया यह थोड़ा सा आप लोगों के जो आप लोग याद रखोंगे, ऐसी में उमीद करता हूँ यहां पर में, एक और थी, देखो ध्यान से समझना आप लोग, एक और क्वीन थी, जिसका नाम था दिद्दा, यह एक्जाम के अंदर में आ सकता है आप लोगों का ध्यान से समझी आप लोग, इंपोर्टन्ट है, सबी लोग एकदम ध्यान से देखें यहां पूरा फोकस यहां पर में करो जल्दी जल्दी से आप सबी लोग, एक है, तो देखें यहां पर में दिद्दा, जो है फ्रेंड्स, यह कश्मीर की राणी थी, कहा की राणी थी, दिद्दा, पूछा जा सकता है आप लोगों से, अबर का मतलव होता है, बडी सिस्टर, दिधा, दीदी, दिदा, उसी से बनाएं, बडी बहन, तो प्रजा को रजा घरती थी, तो इतना प्यार करती थी प्रजा उन्से, जैसे आप लोग करते हो अपने दानी सर से प्यार, वैसे ही यह लोग जो है, अपने rani से, अपने queen से प्यार करते थे लोग, दिद्धा बोलते थे उनको, यह याद रखने है आप लोगोंने, जिद्धा, कश्मीर की रानी थी, यह याद रखने है आप लोगोंने, नाओ फ्रेंट्स, नेक्स्ट कुश्चन आप लोगों का देखे, यहाद में कौन सावला मेल नहीं खाता, एक दो, दोहजार थेज्ट का मतलब कि आप लोगों का एक फेबरोली दोहजार थेज्ट को पूछा था आप लोगों का, पताये आप लोग इसका आंसर क्या होंगा अपका निमनलिखित में से कौन मेल नहीं खा रहा है, खजुराहो जो है वो चंदेला राजवश ने बनवाया था, खजुराहो के टेंपल्स, एहोल के जो चेंपल्स है, एहोल, खजुराहो मध्य प्रदेश में है छलो मैं बताता भी चलताओ साथ साथ में आपको, एहोल करनाटक में है, करनाटका के अंदर में, चालुक के लोगों ने बनाय था, कांची-पूरम, तमिलनाडू के अंदर में आप लोगों का, महाबली पूरम जो है आप लोगों का ये तमिल नाडू के अंदर में ही है आप लोगों का और ये बोरा चोला लोगों ने बनाया था तो महाबली पूरम ठीक है? महाबली पूरम कांची पूरम तो पल्लव लोगों की राजधानी थी लेकिन जो महाबली पूरम जो है न फिर आंसर इसका आपका अप्शन अब डी हो जाएगा और यहाँ पर मैं आप लोगों से बोला है कि कौन सा वाला मेल नहीं खा रहा है तो आप याद रखेंगे कि खजुराहो के जो मंदीर है वो चंदेला लोगों ने बनाये हैं चंदेला लोगोंने एक और चीज़ आप लोगों को बताना चाहोंगा यहां इसे जो चंदेलावंश के जो राजय थे उनोंने आप लोगोंके मध्य प्रदेrau dogma, co of ch lender आरिया महादेव टेंपल चंदेला राजवंज के राजा धंगदेव ने बनवाया था, ठीके ट्रिपल नाइन के अंदर में, नौ नौ एडी के अंदर में, तो यह भी आद रखने हैं आप लोगोंने, इंपोर्टन है, एक्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकत महाराष्टर रीजन में, तमिल रीजन में, पंजाब रीजन में या बंगाल रीजन में, विललालर मतलब होता था एक उपाधी जिसका मतलब होता था भू स्वामी या फिर बॉस टाइप का, तो जो गाओ में टैक्स इकठा करने वाले बड़े-बड़े किसान थे न, जो उ जो ordinary pluff men थे जो साधरन हलवाहक थे उनको उजहावर कहा जाता था और जो बिचारे गरीब लोग थे जिनके पास में जमीन नहीं थी दूसरों के खेत में काम करते थे दक्षिन भारत में उनको कड़ाई सियार या अधिमाई कहते थे अधिमाई, तमील शेतर के अंदर में नीचे की बात करो मैं आप लोगों से तो large land owner तमील रीजन में South India में बड़े-बड़े किसानों को विललालर कहते थे, ordinary लोगों को उजहावर कहते थे, ordinary pluff men जो साधरन किसान, छोटे खेत वाले किसानों को और जो दूसरों को खेत में काम करते थे मजदूर लोग, उनको कड़ाई CR या अधिमाई कहा जाता था important वाले point है, जो आप लोगों से exam के अंदर में कभी भी पूछे जा सकते है, तो इसके लिए आप लोगों ने ready रहना है, friends, ठीक है? चलिए तो ये आप लोगों का एक point था, आप लोगों का निम्दलिकित में से कौनसी रशना सूर्दास द्वारा संकलित नहीं है, देखिए सूर्दास जी जो है, friends, आप लोगों को याद रखना है ठीक है, सूर्दास जी ठीक है, ये कृष्ण भक्त थे प्रश्दास जी कि अगर मैं रशनाओ की बात करो तो कृष्ण भक्त थे, उन्होंने सूर सागर लिखा है सूर सागर, सूर सरावली उन्होंने लिखा है साहित्यलहरी इन्होंने लिखा है लेकिन, friends, इन्होंने यहाँँपर में साहित्य रत्न नाम की कोई पुस्तक उन्होंने सच नहीं लिखी है, सूर्सागर, सूर्सरावली और साहित्य लहरी, अच्छा सूर्दास जी जो है यह ब्लाइंड भी थे, यह याद रखने आप लोगों ने, देख नहीं पाते थे, इन्होंने कृष्ण जी को इमेजिन किया तो यह याद रखेंगे सूर्दास जी, सूर्सागर, सूर्सरावली और साहित्य लहरी, यह भी याद रखने हैं आप लोगों ने, साहित्य लहरी, सूर्दास जी की रशना है, कृष्ण भक्ते थे, निमनलिखित में से किस भाशा में केसरी अकबार छपता था, तो केसरी अ तो आपको याद रखना है, बाल, गंगाधर, तिलक, बाल, गंगाधर, तिलक ने इसको चापता, यह आपका D.S.B. के अंदर में आया था कि केसरी अकबार जो है, कौन इसके संपादक थे, तो बाल, गंगाधर, तिलक उसका आंसर था, केसरी भाशा के, यह भी आप लोग याद रख सकते थे, ठीक है, चलिए, तो सूर्दास जी की रचना है, आप लोग कमेंड में लिख दीजिए, सूर सागर, सूर सरावली और साहित लहरी, देखो, एक्जाम में एलिमिनेट करने में काम आएंगा आप लोगों का, ठीक है, तो मराथी भाशा के अंदर में था, इनका ये, आपका उर्दु निया, मराथी, मराथी वो ऊपर चला गया, मराथी भाशा के अंदर में था, ये याद रखने हैं आप सब्ही लोगों ने, आंसरी ओप्शन नबर C, ठीक है, तो केसरी और मराथा, ये दो अकबार निका ले थे, केसरी नाम का अकबार जो था, ये भी याद रख सकते हैं आप लोग, उसके बाद में जो है, आपको बताने हैं कि आंदर प्रदेश के शेत्र में, वंदे मात्रम आंदोलन को किस नाम से जाना जाता था, ठीक है, मतलब बस्कली आंदर शेत्र में वंदे मात्रम आंदोलन था, ठीक है, वो किस आंदोलन को को बोल रहे है यहां पर में वंदे मात्रम आंदरशेत्र में बोलते थे किस आंदोलन को स्वदेशी आंदोलन को आपको पता होना चाहिए यहां पर में कि 1905 में बंगाल का विभाजन हो गया बंगाल विभाजन बंगाल का विभाजन हुआ उसके विरोध में हम लोगों ने वह देशी आंदोलन, वह देशी आंदोलन चलाया था हम लोगों ने, इस आंदोलन को अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग नाम से जाना जाता था, आंधरा का जो डेल्टाइक वाला इलाका है, ये वाला इलाका, ये याद रखना है आप लोगों ने, इस वाले इलाके में एक को वही फाली बात है यहाँ पर में कि द्ल्ट counties क्ए लाके में इसको बंडे मात्रम अंदुलन के नाम से जाना जाता था आप लोगों को बताना है कि इनलिकित में से किस आक्ट से भरतिय संवीधान काफी संक्या में प्रावधान लिये गए है हमारे भारत का समीधान, आप लोगों ने याद रखना है कि 1946, डिसेंबर 1940 से लेकर 1949 नवेंबर तक बनता रहा, करीब करीब तीन साल का समय लगा इसको, दो साल ग्यारा महीने अठरा दिन, तो उसमें जादातर जो प्रावधान है वो आप लोगों के Government of India Act 1935, जो अंग्रेजो तो Government of India Act 1935 में से जादा तर प्रावधान लिए गया है, ये डारेक्ट कॉश्चन बनेगा आप लोगों का एक्जाम के अंदर में, डारेक्ट कॉश्चन बनेगा, तो इसको भी आप लोग याद रख सकते हो, ओके, तो 1935 के कानून से जादा तर प्रावधान लिए गया है, आपको बताना है निमना लिखित में से कौन सा जन सन्पर्क का माध्यम उधारन नहीं है, not an example of mass media, बड़ा वाला मीडिया नहीं है, आपका, और काफी सारे आप लोगों ने उसका लाभ भी उठाया होगा, काफी सारे बच्चों ने पेट क्लास के अंदर में मैंने आज specially वीडियो दा ले आप लोगों के लिए, कुछ अच्छे से वीडियो, तो उसके अंदर में भी एक जगा पे था, यहापर में मीडिया वाला उस आप लोगों यहाँ पर में बहुत सारे लोगों के साथ में बात कर पाऊंगे, कुछ लोगों तक ही पहुच पाऊंगे आप लोगों तो मास मीडिया मतलब होता है आप लोगों का जिससे बहुत सारे लोगों तक पहुच पा रहे हैं, जितने भी लोग देख रहे हैं, मैं पूरी खुशी है कि मैंने अपना 100% दिया आप लोग मुझे बताइए कि अभी लगभग लगभग कितना समय होता आ रहा गया है कितना समय दो घंटे 32 मिनेट मतलब धाई घंटे से जादा हो गया यहाँ पर मैं मेरी अनरसी में कमी दिख रही आप लोगों को कोई भी पूरा अपनी एनरजी दे रहाओ यहां पर मैं अभी और भी दे सकता हो अपनी आपर मैं जो लेना चाहidée ना मैं उसके लिए बिलकुल दे सकता हूँ तो जबकि मैं दिन भर से पढ़ा रहो हूँ दिन भर करता हूँ कि आप लोग जो है यहां पर में अपना अपना 100% देंगे आप ग्रेट हो सर लव यू कहां से लाते हो इतनी एनरजी एहमद बर्स जी ने वह सूपर चैट भेजा है तो आप आपका बहुत बहुत शुक्रिया एहमद बर्स जी आपका एनरजी जो है यहां पर में मुझे लगता है कि कुद्रती तौर पर आ रही है कि मुझे खुद भी नहीं पता कि कहां से आ रही है लेकिन एक अंदर से आ रही है एक अंदर से बहुत एनरजी का भंडार है तो पंचायत के प्रेसिडेंट के रूप में कौन काम करता है तो वाड मेंबर elected by other members वाड मेंबर by rotation ठीक है, तो कौन सरपंज की तरह काम करता है block development officer नहीं, one word member elected by other word members who act as a penchait president, कौन सरपंज की तरह काम करता है, secretary of नहीं है block development officer नहीं है one word member elected by other word members नहीं, वो भी नहीं करता पंचायत का चुनाओ डारेक्ली होता है वार्ड मिम्बर्स भाई रोटेशन नहीं ठीक है तो यहां पर में जो है फ्रेंट्स यहां पर में मुझे लग रहा है कि इस कोश्चन के अंदर में ही एरर है सरपंच का चुनाओ होता है आप लोगों का वो ग्राम सभा के द्वारा होता है ठीक है ग्राम सभा मतलब उस गाओ के जितने भी लोग है सब मिलकर सरपंच का चुनाओ करते है ग्राम सभा का मतलब क्या होता है सभी वोटर्स उस गाओ के सभी वोटर्स सभी वोटर्स ठीक है जो भी 18 साल से उपर वाले लोग है, जिनका वोटर लिस्ट में नाम है, वो ग्राम सभा कहलाती है, और ग्राम सभा के लोग मिलकर सरपंच का चुनाओ करते हैं, तो ग्राम सभा के जो वोटर होते हैं, वो ग्राम सभा के सरपंच का चुनाओ करते हैं, ऐसा नहीं होता है कि रो ये भी आप लोग फोड़ा सा याद रहने हैं अप सभी लोगोंने उसके बाद में लिधिये यहां पर मैं आपको विदाया कि जो семь ओढ़े के पुर्ए है है कि सारपंश गरामभबंचायत में जितने भी लोग है सबसेदेस्टना जाता कि कछ Presert और जो ग्राम पंचयायत का सचीव होता है न दें कि और दो डारेक्जी क्राम सब्खा का सचीव अधर सचिव होता है कि सका लोगों अगर पनकर ने फोस्ताया इलेंचिन नहीं होता है , लोग ने अगर मान लो जिए वो मुवी देखिये कितने कितने लोग ने देखिये यहां पर में ठीक है पंचायत करके एक वेब सीरीज आई थी उसमें ग्राम सभा का सचीव दिखाया गया उसमें वो सरकारी अधिकारी होता है बीडियो बन सकते हो आप लोग पीटी एक्जाम क्लियर करके टिके तो इंडिपेंडेंस सेल जो चल रही है उसके अंदर में आप लोग इसका फायदा उठा सकते हो आप लोग सारे अधर स्टेट विखाया के लोग कर देखिया लिख यह ऐसके अधिके वह देना जरूरी होता जोब यहाँ पर में दिलवाई जा सके आप लोगों को, और जैसे महनत कर रहे हैं वैसे बिल्कुल महनत करते रहेंगे, तो ग्राम पंचायत का जो सचीव होता है, या ग्राम सभा का जो सचीव होता है, उसका इलेक्शन नहीं होता, उसकी अपोइंट्मेंट होती है, कौन करत है, पॉइंट्मेंट्मेंट जिल्दी से कमेंड करके बता हो आप लोग यहाँ पर में, ठीक है, झाक होता है ग्राम सभा के सचीव को नियूकती है है, या रखने आप लोगों ने government आप लोगों को याद रखना है इनका काम होता है भूमी मापन करना भूमी को नापना भूमी मापन का काम इनका होता है यह याद रखेंगे आप लोग भूमी मापन का काम होता है उसका लेखा जोखा भी रखना होता है लेखा जोखा लेखा जोखा उसका समाल के रखना होता ह पतवारी का है, पतवारी के ओपर में देखरे कौन करता है, तो तहसील, उस तहसील, जिस भी तहसील में वो पतवारी काम कर रहा है, उस तहसील का तहसीलदार, अब देखो क्या होता है, जो हमारा डिस्टिक्ट है, जो जिला है, उसको छोटे-चोटे तहसील में बाटा जाता यह बहुत ही famous question है friends, exam में पुछा जाता है, पटवारी का काम क्या है, main काम, पटवारी का काम है भूमी मापन और लेखा जो का रखना उसका, इसके अलावा में अगर आप लोगों से बात करूँ इस particular question की, तो इस particular point के अंदर में आप लोगों ने यह याद रखना है कि जो इकपाल, अटवारी, कनुंगो, यह एक ही वात है आप लोगों की, थोड़ा से इसको ध्यान रखना है आप लोगों ने, ठीक है अलग अलग नाम से इसको जाना जाता है, करमचारी भी बोलते है इसको, इस question का अंसर कीजिए, which one of the following is not a fundamental right, कौन सा वाला fundamental right नहीं है, तो fundamental right नहीं है, कौन सा वाला यह आप लोगों बताना है, एक बर like and share कर दो याद, जल्दी से 4500 likes हो चुके, 5000 likes के बहुत पास में है हम लोग, तो मुझे उमीद है कि वो भी आप लोग यहाँ पर में इसको कर दोंगे, जल्दी जल्दी से बताइए इसका अंसर क्या होगा आप लो सक दिया गया है और यह fundamental right है आपका, right to constitutional remedy आपका article number 32 में दिया है, court जाने का अधिकार, यह भी fundamental right है, elementary education, article number 21A आपका, यह fundamental right है, जो बाद में अभी बना दिया गया आपका, right to property पहले fundamental right था, अब यह आपका legal right है, 300A में डाल दिया गया आप लोगों का, पहले था, अब हटा से लेकर 18 तक आपके समानता का अधिकार है, मान लीजिए कि आपके साथ में जो है, वो चुआ चूत हो रही है, ठीक है, आप लोगों को, आप छोटी जाती से हो, यह बोलकर आपको मंदिर में नहीं आने दिया जा रहा है, या आपको movie देखने के लिए, ठेटर में नहीं ज से लहाओ थ रहा है, क्योंकि समानता का अधिकार दियाकर 14 थे लेकर 18 के समानता के अधिकार है, आप लोगों के, यह यह एहद रखने है, आप लोगों ने, इसके अलावा, अगर मैं बात करूँ आप लोगों से, कि आप का कोई एक राज्य है, मान लीजिए कि आप डी, क् σ एक्जाम्पल, divisa आपती है येक्छिन एक को ही बिहार से और महारास्ट्रा में जाकर आप काम करना चाहते हम यहां की राजनिता आपको भागा 위해서 आतने जहां को आने पर की जाओ कर सकते हो कामकाज अपना शूरू कर सकते हो तो भारत के किसी भी शेतर में बसने का वहार रहने का अधिकार आपको है तो अगर कोई राजनेता आपके साथ में ऐसा करता है अपने राज्ये के अंदर में आपको नहीं आने देता है तो ऐसे केस के अंदर में आपका स्वतंतरत कि अधिकार का हनान हो रहा है अब एक और कोशन एक और ओप्शन एक और लेता हूं मैं यहां अपर में यह दो चीज समझ में आ गई ना आप लोगों को नहीं समझ आई होंगी तो वापस से देखना इसको ठीक है यह वापस से देखना यह बहुत इंपोर्टन चीज बता रहो अब 10 को ने मान लीजिए कि आप जो है और एक्जमपल मान लीजिए कि आप कलकत्ता में जाकर आप बंगाल में जाकर पंजाबी भाषा की cod कोल apparently एको बंगाल में जाकर तो आपको पंजाबी भाषा की इसकुल नहीं खोलने दिया जा रहा है तो आपके कृन से अधिकार का हो रहा है देखो बंगाल में पंजाबी भाषा माइनोरीटी है अलपसंख्यक है थेक Allom कि पंजाबी भाषा अलप संख्यक होने के कारण यह अधिकार है आप लोगों को कि भाइच्ट पर में इस एरिया सेक्षणिक अधिकार, सिख्षा नहीं है, यह सेक्षणिक अधिकार होना चाहिए ता आपका educational right, cultural and educational right, इसका अनन हो रहा है, अगर मान लीजे कि आप जैन समुदाय से बिलॉग करते हो, धार्मिक रूप से आप अलप संख्यक हो, अलप संख्यक दो तरीके से हो सकते है, या त अगर कोई तमिल वाला परसन उत्तर प्रदेश में जाकर स्कूल खोलने की अनुमति मांगता और उसको वह अनुमति मिल जाती है, तो उसको कौन सा अधिकार दिया आपने सांस्कृतिक अधिकार दिया है, क्योंकि माइनोरिटी को अपने भाशा को प्रोटेट करने के लिए या अपने कल्चर को प्रोटेट करने के लिए सैक्शनिक संस्थान खोलने का अधिकार है, केवल माइनोरिटी को, और माइनोरिटी कितने प्रकार की होती है, जल्दी से लिखो आप लोग, ठीक है, माइनोरिटी दो प्रकार की होती है, लिखो सभी लोग, लिखो पढ़ने का कोई फाइदा निए तो रीना श्योरान जी आपसे किसने कहा पढ़ने के लिए ठीक है इसने कहा आपको मतलब आपको बागी लोगों को डीमुटिवेट करके क्या मिलेगा अव्यस सी बात है आप जा के सूछ सकते हो आप जाए कुछ कीजिए यहापर में यह जो चीजे जो थी आपको याद अखने है अगर यह कोई भी fundamental right का हनान होता है आप लोगों का तो article नंबर 32 के जरिए आप लोग क्या कर सकते हो आप लोग जो है को जा सकते हो यह भी अधिकार आप लोगों को मिला हुआ है ठीक है तो इस तरह से आप लोगों की यह सारे के स और मोसमे थक जाओंगे, पड़ते पड़ते में नहीं थकने वाला, इतने गोशें हैं ये हमोशें, यहां पर में कर सकते हैं। मैं और मेरी técm पूरी लगी हुई है, मैं सबसे पहले पहले हमारी पूरी team है, back end भी थन्य में लगत हैख करना चाहूंगा। उन्होंने यहां पर में इतना जादा सपोर्ट किया और टीचिंग परिक्षा की जो टीम है वो डेडिकेटेड टीम है बहुत जादा डेडिकेटेड टीम है एचिंग परिक्षा की और एक एक बंदा जो होता है वो बिल्कुल अपना 100% यहां पर में देता है एक एक बंदा य आपका Super Sticker के लिए बहुत-बहुत शुक्री आपका, ठीक है, यह Teaching Parisha का पहला Super Sticker है, अच्छा, चलिए, थैंक यू Baby Mahamji, तो आप लोगों यहां पर मैं देख सकते हो, हमने इसारी महनत किये, मैंने आप लोगों से कहा था कि जब तक आप पढ़ सकते हो, तब तक मैं आपको तो काफी सारे लोग है, यहां पर मैं जो चाहते कि कल पढ़ाया जाए, तो मैं ठीक है, कोई इशू नहीं है, कल पढ़ा लेंगे इसको, बाखी Teaching Parisha Channel जो है आप लोगों का, उसको सब्सक्राइब जरूर कर लेना, दानिशेख Telegram Group है, उस पर जूड़ जाएए, D-A-N-I-S- आप लोग देख रहे हैं, Teaching Parisha Channel को सब्सक्राइब जरूर कर देगे, Teaching Parisha Channel को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ में इस सेशन को शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को सेशन कैसा लगा, मेरे पास में हिम्मत है, मैं आप लोगों क और भी पढ़ा सकता हूं, बहुत सारी चीज़ है मेरे पास में, इतना आप पढ़ सकते हो, उतना मैं आप लोगों को पढ़ा सकता हूं, आप लोगों ने देख लिया, अभी भी energy है, पूरी energy है, पूरा पढ़ाया जा सकता है, बच्चे लोग ठक गए हैं, ठीक है, तो आप लोगों को पेडागोजी करवाने वाला हूं, ठीक है, पेडागोजी अगर आप लोगों ने पढ़नी है, तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना कि जी हा, सर पेडागोजी पढ़ा दीजिए, और टीचिंग परीक्षय चैनल के उपर में जाकर पेडागोजी का सेश सकता है, बस पढ़ने वाले बच्चे चाहिए होते हैं मेरे को, और आपको बता दूँ फ्रेंड्स की आपके पेपर वाले दिन, ठीक है, पेपर वाले दिन सबसे फास्ट, सबसे सटीक, सबसे पहले जो आप लोगों का आंसर की मिलेंगी आप लोगों को और जो आनलिसस मिल मिलते हम लोग हमारे यहां पर में, नेक्स लेक्चर के अंदर में, बिल्कुल मुहमाद नदीम जी बिल्कुल पास हो जाओंगे, आप अराम से, जितने भी लेक्चर मेरे रखे होए, टीचिंग परीशा चैनल के अंदर में जाहिए, और देख सकता आप पूरा, दानिससर आप को हमारी तरफ से थैंक्यू, ठैंक्यू साहितारो जी, ठैंक्यू बर्री ₂, चलिए। मिलते हम लोग हमारे नेक्स लेक्चर में बहुत सारे लोग रिख रहे हैं , दानिससर थैंक्यू, दानिससर थैंक्यू, तो मैं भी आप लोग को जाहना चाहूंगा, बачеओ, अब तक के लिए, thank you very much friends, take care and bye, God bless you all, वो, telegram group Dhanish Sheik, और Teaching Parisha join कर लेना, Teaching Parisha app download कर लो, Google Play Store से, आप लोगों को मिल जाएंगी सारी चीज़े, चलो, thank you very much, take care and bye, God bless you all, thank you friends, bye, thank you.